जबरदस्त मोमेंटम के साथ बाजार अभी भी आपको चलता हुआ दिख रहा है और ऐसा चल रहा है कि किसी भी डिप की भी वेट नहीं हो रही है। <clears throat> मार्केट में हर दिन नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। देखते ही देखते बाजार पचास हजार की दहलीज पर bank Nifty आके खड़ा हो गया। उनचास हजार का लेवल आपने देख ही लिया। हो सकता है आने वाले दिनों में पचास हजार भी दिख जाए। तो हमने आपको एक छियालीस हजार पर भी नोटिस कराया था कि डाटा कुछ ऐसा बन रहा है कि कोई बड़ी बात नहीं है पचास हजार भी हो जाए। खैर, हम उस दहलीज पे तो पहुंचे हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा संभल के चलने की डगर बन गई है। वो इसलिए क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सपोर्ट तो कर रही हैं, लेकिन बहुत सारे लोग पीछे भी हट रहे हैं। ये पीछे कौन हटा, कौन आगे आया, आगे क्या होगा, इन सब पे पूरा एनालिसिस करेंगे आज Nifty, ना केवल bank Nifty पे बल्कि अलग-अलग stocks पे, खबरों वाले शेयर पे, ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स पे। और मेरे दोनों सहयोगी मेरे साथ बने रहेंगे। अगले ढाई घंटे हम मेहमानों का पूरा जमघट लगा देंगे। भले आज का ही दिन ट्रेडिंग है, दो दिन की फिर भी छुट्टी है, लेकिन आज भी क्यों बख्शें, आज भी क्यों अपने पैसे छोड़ें। तो आज भी मार्केट में पैसे बनाने के लिए तैयार हो जाइएगा। अगला ढाई घंटा हमारे साथ बन जाइएगा। खैर, चार ट्रिगर आपके सामने रख देते हैं, अहम ट्रिगर होंगे हमेशा की तरह। पहला ग्लोबल मार्केट्स का ट्रिगर होगा, फिर धीरे धीरे करके जो भी खबरें हैं ब्रोकिंग ऑफिस की रिपोर्ट्स में से जो फाइन ट्यून होता है वो सब हम आपके सामने रखते हैं। पहला, नैस्डैक करीब डेढ़ परसेंट ऊपर बंद हुआ। क्या नैस्डैक बढ़ने से आईटी का इंपैक्ट आएगा? क्या आईटी बाजार को यहां से बचाएगा? क्या आईटी यहां से बाजार को तेईस हजार पे लेके जाएगा? ये एक बड़ा सवाल आपके मन में भी चल रहा होगा, इसी को कनेक्ट करने की आज कोशिश करेंगे। गिफ्ट Nifty उतने अच्छे संकेत नहीं दे रहा, लेकिन आईटी इंडेक्स या Nifty, क्या गिफ्ट Nifty के इस पूरी बाजी को पलट देगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। tcs के नतीजे आज आएंगे, आपको मालूम है बड़ा ट्रिगर होगा। आय करीब दो पर बढ़ने का अनुमान है, तो ये एक और मार्केट के अंदर ट्रिगर के तौर पर काम करेगा। vodafone idea अट्ठारह हजार करोड़ रुपए का एफपीओ अट्ठारह अप्रैल से खुलेगा। पिछले दो महीने के अंदर vodafone idea में फंड रेजिंग को लेकर ये तीसरी बड़ी खबर है। तो आप vodafone idea को बिल्कुल गंभीरता से लें, मैनेजमेंट तो ले रहा है, आगे देखते हैं क्या होगा, डाटा एनालिसिस करेंगे। और भारत हेक्स, हेक्साकॉम की लिस्टिंग, रिटेल महंगाई के आंकड़े, ये कुछ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आज के सेशन में आपको होते हुए देखेंगे, यानी कि बारह अप्रैल को होंगी। तो सब कुछ हम आपके सामने समेट के लेके आए हैं।
तो ठीक है, इन सभी बड़े ट्रिगर्स पे हमारी रहेगी नज़र, पर साथ ही ग्लोबल बाजारों की बात करें तो वहां से थोड़ा मूड और माहौल बिगड़ता हुआ दिख रहा है। और अभिषेक, हमने देखा कि महंगाई के आंकड़े आए यूएस बाजारों में, यूएस के मार्केट्स के लिए, और साथ ही जहां पे वहां पे हमने मूड बिगड़ते हुए देखा, पूरे ग्लोबल मार्केट्स में उसका एक असर हम देख पा रहे हैं। अभी गिफ्ट Nifty जो है काफ़ी गिरावट के साथ शुरुआत के संकेत दे रहा है। बताइए क्या कुछ ग्लोबल मार्केट से अपडेट है और साथ ही कमोडिटीज में क्या एक्शन है?
सृष्टि, अगर ग्लोबल बाजारों से अगर हम ओवरऑल बात करें तो संकेत आज कमजोरी के हैं। गिफ्ट Nifty तो आपको दिख रहा है करीब डेढ़ डेढ़ सौ अंक नीचे बाईस हज़ार छः सौ पचास के आसपास का स्तर है। और इसकी वजह यह है कि बुधवार को अमेरिका में जो महँगाई दर के आंकड़े आए उन्होंने थोड़ा सा मूड खराब करने का काम किया है। साढ़े तीन परसेंट का आंकड़ा है जो कि अनुमान से ज़्यादा है। सितंबर के बाद के सबसे ऊपर की रीडिंग है ये महँगाई को लेकर। तो निश्चित तौर पर जो लोग भी जून में फेड की तरफ से कटौती की उम्मीद कर रहे थे उनको झटका लगा है और अब कहीं ना कहीं जो अनुमान है, जो उम्मीदें हैं वो शिफ्ट हो गई हैं कि सितंबर से पहले यूएस फेड की तरफ से कोई कटौती नहीं आएगी। तो इसने मूड खराब करने का काम किया और हमने देखा कि बुधवार को डाउ में करीब करीब साढ़े चार सौ अंकों की भारी भरकम गिरावट हमने देखी है। हालाँकि कल निचले स्तर से रिकवरी एक देखी हमने ढाई सौ अंकों के आसपास की और थोड़े से हुए देखिए, लेकिन चूंकि दो दिनों का एडजस्टमेंट है गिफ्ट Nifty उसी को दिखा रहा है आपको एक सौ छप्पन अंक जो रिफ्लेक्ट कर रहा है ना, ये उसी के चलते हैं। तो अमेरिका में ये थोड़ी सी एक चिंता वाली चीज़ ज़रूर है क्योंकि लगातार तीसरे महीने जो यूएस फेड का जो टॉलरेंस रेंज है दो परसेंट के आसपास का, उससे कहीं ज़्यादा महँगाई निकल के आई है और अनुमान से ज़्यादा रही है, ये ज़्यादा क्रूशियल चीज़ है। अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक अगर अमेरिकी बाजारों की बात करें तो कल हमने देखा था कि टेक शेयरों से थोड़ा सहारा मिला, एनवीडिया हो या फिर एप्पल हो, इन शेयरों में चार परसेंट के आसपास तक की बढ़त आई। तो इसके चलते हमने देखा कि नेस्डेक में थोड़ी थोड़ी आपको रिकवरी देखने को मिली। अमेजन का शेयर रिकॉर्ड ऊंचाई पर जाके बंद हुआ है। तो टेक शेयरों की चाल अलग रहती है और उसके चलते चूंकि नेस्डेक जो है वो टेक हैवी है, इसके चलते वहां पर आपको रिकवरी भी दिखी है। लेकिन अगर कुछ और आंकड़ों की बात करें, आर्थिक आंकड़ों आंकड़ों की, तो यूएस में बेरोजगारी दावे जो है वो दो लाख रुपए, दो लाख के आंकड़े के ऊपर रहे हैं। अगर हम एशियाई बाजारों की बात करें तो आप जापान को छोड़ दीजिए, जापान को अगर आप अलग कर लें वहां पर तेजी है, लेकिन उसके अलावा हांगकांग के बाजार, कोरिया के बाजार, चीन के बाजार, वहां पर आपको कमजोरी दिखेगी। और ओवरऑल ओवरऑल जो एशिया से क्यूज है वो भी कमजोरी के ही आपको संकेत दिखेंगे, क्योंकि हम देख रहे हैं कि डेढ़ सौ अंक नीचे बाईस हज़ार छह सौ साठ के आसपास Nifty कारोबार कर रहा है। लेकिन अगर हम क्रूड की बात कर रहे हैं, क्रूड की बात करें थोड़ी सी चिंता बढ़ी है क्योंकि मिडिल ईस्ट को लेकर टेंशन है। जब अच्छी खबरें आती हैं तो हम देखते हैं कि ये थोड़ी सी टेंशन ईज होती है, जब बुरी खबरें आती हैं तो टेंशन थोड़ी बढ़ जाती है। फिर से नब्बे डॉलर की ऊपर निकलकर क्रूड कारोबार कर रहा है। अगर हम यूएस के बॉन्ड यील्ड की बात करें टेन ईयर की, तो जब महँगाई के आंकड़े आए उसके बाद हमने देखा कि फोर पॉइंट फाइव परसेंट के भी बॉन्ड यील्ड उसके पार निकल गई। लेकिन एक चीज जो लगातार फर्म है, लगातार चमक रहा है, वो है सोना। चौबीस सौ डॉलर के ऊपर के भाव हम पहली बार देख रहे हैं सोने में। तो सोने में जो रिकॉर्ड तेजी का दौर है वो जारी है। लेकिन आज अगर भारतीय बाजारों के लिहाज से अगर हम बात करें कि हमारे बाजारों के लिए संकेत कैसे हैं, तो संकेत कमजोरी से हैं। ओवरऑल अगर आप यूएस मार्केट, एशियाई बाजार, क्रूड को अगर आप समग्रता से देखेंगे तो वो कमजोरी के ही संकेत आज दे रहे हैं और वो पूरी तरह से प्राइस में रिफ्लेक्ट हो रहा है। गिफ्ट Nifty के डेढ़ सौ अंक नीचे आधे परसेंट से ज्यादा की कमजोरी गिफ्ट Nifty में दिख रही है, बाईस हजार छह सौ पचास के आसपास तक के स्तर है। लेकिन अब चलिए यहां से आगे बढ़ लेते हैं। अब यहां से ये समझते हैं कि एफ I I के, डी I I के आंकड़े कैसे आए हैं, एफ I I के लॉन्ग होल्डिंग से संकेत कैसे हैं। आ, आपको अगर Nifty में अगर आप लॉन्ग हैं तो आपको क्या आज रणनीति अपनानी है, शॉर्ट है तो क्या आपको खुश होना है, और सिमिलरली हम Nifty bank के लिए भी ये दोनों रणनीति भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन Nifty शुरुआत करेंगे एफ I के लॉन्ग होल्डिंग से। आ, किस तरह के संकेत हैं?
देखिए, मैं एफ I की लॉन्ग होल्डिंग बताऊं उससे पहले जहां पे आपने ख़त्म किया वहीं से शुरू कर देता हूं कि क्या ग्लोबल मार्केट के संकेत पहली बार नेगेटिव हुए हैं इस मार्केट के अंदर? पिछले 15-20 दिनों के क्या हमने एस जी एक्स Nifty को पहली बार लाल निशान में देखा है? उसका जवाब हो सकता है नहीं, हमने पहली बार नहीं देखा। इससे पहले भी हमने 100-100 पॉइंट तक की गिफ्ट Nifty के अंदर गिरावट देखी, लेकिन बाजार ने मौका ही नहीं दिया। मैं तो बोलूँगा ये बहुत अच्छी चीज़ हो रही है, आपकी 148 पॉइंट आपको गैप मिल रहे हैं और मैं चाहता हूँ ये gap as it is convert होके आए। अगर ये गैप कन्वर्ट होके नहीं आएगा तो आपको एंट्री नहीं मिल पाएगी और ड्रैगिंग फोर्स ड्रैग करती जाएगी। ये कौन ड्रैग कर रहा है मैं भी आपको बताता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं इसको एक बहुत अच्छा सिग्नल मानता हूं और मैं चाहता हूं कि 100 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ ही बाजार खुले। एक चीज़ और समझ लीजिए, बाजार इस जगह पे इतना फ्यूरियस हो चुका है ना, इतने ज़बरदस्त बुल रन में है और अपने मैक्रो इंडिकेटर्स को बहुत ज़्यादा महंगा किए हुए नहीं है। ये भी मैं आपको भी डेरिवेटिव्स के आंकड़ों में क्लियर करूंगा। इसलिए इस डिप की मेरी रिक्वायरमेंट है, अगर ये डिप मिल जाए तो इसको यूज़ ज़रूर कीजिएगा। बस इस पॉइंट का मैं इस्तेमाल करना चाहता हूँ। अब आते हैं आपके पहले क्वेश्चन पे जो आपने एफ I का पूछा है। देखिए, आपको अगर लेवल्स याद होगा तो 22,550, 650 ये लेवल्स हम लगातार बोलते रहे हैं। यहाँ पर आके दो लोगों ने अपना दम तोड़ा। दम तोड़ा कहने का मतलब दो लोगों ने अपने आके बोला कि भाई हमारे लेवल्स हो गए, अब हमारे को thank you करना है मार्केट को। वो दो लोग कौन से थे? वो लोग थे रिटेलर्स। वो लोग कौन से थे? वो थे डीआईज। डीआईज ने अपनी होल्डिंग 8% से घटा दी है जब से हम 550, 650 से गए हैं। आज डीआईज 40% लॉन्ग लेके बैठा है। रिटेल के पास अगर आपको मैं लॉन्ग होल्डिंग्स बताऊं रिटेल की, तो रिटेल की लॉन्ग होल्डिंग है 48%, इसके पास 56% थी। 6 से 8% इसने अपना माल छोड़ा है मार्केट के अंदर। तो फिर जब ये दोनों लोग छोड़ रहे हैं तो खरीदा किसने है? खरीदा है एफ आईज ने। एफ आईज ने दोनों का पैसा अपने पास रख लिया और 550, 650 के बाद जो भी तेजी आ रही है 100% क्रेडिट एफ आईज को जाएगा, क्योंकि एफ आईज की लॉन्ग पोजीशन इस समय 58% है। और एक और हैरान करने वाला आंकड़ा बता देता हूं, बाजार में ना तो रिटेल सबसे बड़े हैं, ना ही डी आईज के पास सबसे बड़ी लॉन्ग पोजीशन है। सबसे ज्यादा माल आज की डेट में इंडियन मार्केट में किसी के पास लॉन्ग पोजीशन में पड़ा है वो एफ आईज के पास पड़ा हुआ है। और हम बोलें कि बाजार अभी महंगा हो गया है, बिल्कुल भी महंगा नहीं हुआ। पहला पॉइंट तो ये था। इसलिए मैं बोल रहा हूँ डिप की मेरी रिक्वायरमेंट है कि डिप मेरे को मिले तभी तो मैं एंट्री करूंगा। मैं तो 6 दिन से कह रहा हूं बाइंग ऑन डिप करो। भाई साहब 6 दिन से बाइंग ऑन डिप आया कब है?
तो आपके ऊपर प्रॉब्लम मैं समझ सकता हूं कि बाइंग ऑन डिप करे कब जब डिप मिलेगा तो। तो ये पहला पॉइंट अब मैंने आपको एफ I का क्लियर किया। एक और चीज मैं क्लियर कर देता हूं, क्या एफ I fifty eight percent पर आगे भी और आगे बढ़ेंगे? देखिए इवेंट से पहले एफ I आ रहे हैं, अभी अर्निंग आज शुरू होगी टीसीएस के नंबर्स के साथ, मैं फॉर्मल मानता हूं, ठीक है, और अभी इलेक्शंस भी नहीं हुए, उन्नीस तारीख को पहली बार वोट गिरेगा, तो आपके पास अस्सी परसेंट तक जाने का रूम है। साठ परसेंट मैं रफ रफ मान के चलता हूं, आ गए हो यहाँ पे, तो बीस परसेंट और आएंगे अगर एफ I आए तो, जिसकी प्रोबेबिलिटी मेरे को थोड़ी कम लगती है इवेंट से पहले कि वो अस्सी वाले मापदंड को छुएंगे, वो हो सकता है सत्तर वाले मापदंड को आके छू जाए। तो यहां से 200-300 पॉइंट एफ I के नाम पर आप और जोड़ सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं जोड़िएगा, अभी अभी नहीं जोड़िएगा इससे ज्यादा, ठीक है। तो आपको मैं एफ I के नंबर के बेसिस पर ही तेईस हजार बोल सकता हूं कि मार्केट तेईस हजार भी दिखा सकता है, लेकिन आपको बाइंग ऑन डिप्स का इस्तेमाल करना, अगर आप डिप मिल जाए तो जरूर बाय करना। जहां पर टिपिकली एफ I आए हैं वो आए हैं साढ़े पाँच सौ, साढ़े छह सौ पे, वहां पे लॉन्ग पोजीशन स्पीड से बढ़ाई है, वही आपका बेस है। क्लियर हो गया होगा, साढ़े पाँच सौ, साढ़े छह सौ आपका बेस है, यही स्टॉप लॉस भी है। आपका टारगेट है तेईस हजार। पुराने वालों को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना है, नए वालों को डिप के साथ एंटर करना है। ये Nifty पे भी रणनीति हमने एफ I के नंबर के साथ मोटा मोटी पार्शली बता दी आपको।
हम्म, ठीक है, चलिए थोड़ा सा और विस्तार से करते हैं इसको, आ, क्योंकि अगर हम Nifty को देखेंगे तो अब बाईस सात सौ पचास पर Nifty आके खड़ा है और छोटे छोटे बीच में अगर हम छोटे मोटे डिप्स को छोड़ दें तो ऑलमोस्ट 900 पॉइंट या फिर हज़ार अंक Nifty चल चुका है। तो डिम्पी, लॉन्ग वाले ट्रेडर आज क्या करें और शॉर्ट वाले क्या करें?
लॉन्ग वालों को तो बिल्कुल एंजॉय करना है, उनके लिए इससे बेहतर तरीके क्या आएंगे आप खुद से देख के सोचो ना, आप खुद से देखो सारे पॉइंट्स। आपके पास गोल्ड चलता है, हेज है, आपके पास क्रूड चलता है नब्बे का हेज है, आपके पास एक सौ पाँच का बॉन्ड यील्ड है, हेज है, उसके बावजूद भी आप चलते हो। तो कुछ तो ऐसा होगा ना आपके पास कि आप सारे इंडिकेटर्स को गुम बटा सुन करके बैठे हो और आप चले जा रहे हो, चले जा रहे हो, चले ही जा रहे हो। उसके पीछे एफ I और लिक्विडिटी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, और मैं बोलूंगा थोड़ा डीकपलिंग भी है। अगर आप ग्लोबल मार्केट्स को छोड़ भी दें, क्योंकि वो पहले गिरे उसके बाद चल रहे हैं, या पहले अब चले फिर थोड़ा गिर रहे हैं, हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ। हमने जिस रेंज से अपना बेस बनाया back to back back to back चलते हुए आए हैं। तो मैं बोलूंगा जिनके पास भी पोजीशन है उनको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। बाजार अभी फटीक, दो दिन पहले भी आपने हमसे क्वेश्चन पूछा था कि शॉर्ट करना चाहिए, मैंने कहा बाजार के पास फटीक ही नहीं है, थकावट ही नहीं आई। पहले थकने तो दो बॉस इसको। अभी मैं फिर से बोलता हूं, बाजार अभी थका नहीं है, ये 1.27 का पीसीआर है, 1.5 तक जाएगा। और मैं बहुत ज़्यादा बुलिश भी नहीं हूँ, बहुत ज़्यादा बीरिश नहीं हूँ। मेरे को तो जो डाटा बोलेगा बॉस मैं वही आपके सामने बोलूंगा। मेरे को ना आपका डर मारा है ना ही किसी और चीज़ का। ठीक, आपको समझ में आओ ठीक, नहीं तो अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछेगा। हम फिर से एक पॉइंट और आपको क्लियर कर दें यहाँ पे कि आप बाइंग ऑन डिप अभी भी कर सकते हो, अभी कोई दिक्कत नहीं, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा पॉइंट, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना।
550, 650 का पुराने वालों के लिए। पुराने वाले भी पैसा बुक करो, बुक करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप एक पॉइंट करना, शॉर्ट अभी करना नहीं, क्योंकि आपने दोनों क्वेश्चन पूछे तो मैं बताता हूँ शॉर्ट अभी करना नहीं है। शॉर्ट करने के लिए कोई थकावट वगैरह के लेवल आए नहीं है। जब आएंगे तब आएंगे, हो सकता है वो तेईस हज़ार पे आए, हो सकता है वो बाईस हज़ार आठ सौ पे वापस आए, जब आएंगे तब आएंगे, अभी तो नहीं आए हैं। तो इसलिए मैं शॉर्ट तो नहीं करूंगा, बल्कि मैं बाइंग ऑन डिप्स के बारे में सोचूंगा और सोचूंगा तो आपके सामने ही बताऊंगा। फिलहाल मैंने तो अपनी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा रखा है, मेरे सारे टारगेट बाईस हज़ार आठ सौ पे पूरे हो चुके हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपके लिए एनालिसिस करके दे रहा हूँ। मैं अगर आप मेरे से पूछेंगे कि आप अपने निजी तौर पर पोजीशंस लेंगे क्या, तो मैं निजी तौर पर पोजीशंस नहीं लूंगा। मेरे को किसी बड़े डिप और अच्छे डिप की वेट है, वो आएगा तो ठीक है, नहीं तो मैं छोड़ दूंगा। मैं तो यही काम करने जा रहा हूँ। अभिषेक, मैंने आपके दोनों क्वेश्चंस का जवाब दे दिया, नए वालों, पुराने वालों के लिए और शॉर्ट वालों के लिए भी।
ठीक है, बाय ऑन डिप्स करना है, गिरावट अगर आए तो वहां पर आपको मौके तलाशना है नई एंट्री करने के लिए। लेकिन अगर आप ऑलरेडी लॉन्ग हैं तो बिल्कुल अपने कन्विक्शन को लूज नहीं करना है, बाजार में बिल्कुल मजबूती से खड़े रहना है आपको। आ, nifty bank पर आते हैं, उनचास हजार का आंकड़ा छू लिया और जैसे कि आपने कहा कि मुहाने पर हम खड़े हैं, अब बिल्कुल पचास हजार के दरवाजे पर हम नॉक कर रहे हैं, तो लगातार मोमेंटम वहां बना हुआ डिम्पी। लॉन्ग वाले <clears throat> बिल्कुल जो रणनीति nifty में है, क्या सेम nifty bank के लिए भी अप्लाई होती है यहाँ पे?
देखिए, दोनों चीज़ों का एक मेजर फ़र्क है। bank nifty ऑलरेडी काफ़ी दमदार तरीके से और ओपन इंटरेस्ट बना बना के चला है, जबकि nifty फोका चल रहा है। फोका कहने का मतलब उसके पास ओपन इंटरेस्ट की पावर नहीं है। nifty को तोड़ना बहुत आसान काम है, लेकिन bank nifty को तोड़ना थोड़ा मुश्किल है। मैं वजह आपको बताता हूँ। एक तो इसका ओपन इंटरेस्ट काफ़ी बड़ा खड़ा है, एक बयालीस हज़ार है। ये अमूमन सीरीज़ के बीच में आते आते, हम मिडल ऑफ द सीरीज़ है, हाँ मिडल ऑफ द सीरीज़ आते आते हम एक बीस तक आ जाते हैं, लेकिन एक बाईस, एक बयालीस तक हम खड़े हुए हैं। तो पहला पॉइंट तो स्ट्रॉन्ग पावर के साथ खड़ा हुआ है। दूसरा, ये बाइंग ऑन डिप्स का बखूबी इस्तेमाल कर रहा है। अब एच डी एफ सी चले या ना चले इसको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसने एच डी एफ सी के क्लोन पैदा कर रखे हैं, जैसे कि एक्सेस है, आई सी आई सी आई है, इंडसइंड है, कोटक है। ये चारों भी तो नहीं चले थे और हमने आपको कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप कराया था कि अब मेरे को एच डी एफ सी की ज़रूरत नहीं है। एच डी एफ सी सिर्फ दलदल से बाहर निकालने का काम करता, खड़े होके नहा धो के तो आगे चलना मेरे को खुद ही आता है। तो वो मेरे को कोटक ने, इंडसइंड ने, आईसीआईसीआई ने, एक्सिस बैंक ने अच्छे से किया। एचडीएफसी ने मेरे को उस जगह से निकाला। मैं थैंक यू भी बोलूँगा, अगर एचडीएफसी नहीं होता तो आज आप ये लेवल भी नहीं देख पा रहे होते। तो एचडीएफसी का काम पूरा हुआ, यहाँ से नए बैंकों ने कमान संभाल ली है। अब आते हैं कि अभी क्या करना चाहिए। अभी तो आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना चाहिए बॉस, अगर आपके पास है तो। नया खरीदना चाहिए नहीं, नया के लिए रिस्क रिवॉर्ड उतना जमता नहीं है। अगर ये gap as it is convert होके आ जाए, मान लीजिए सौ point Nifty as it is टूटता है तो इसके रेशियो के हिसाब से करीब साढ़े तीन सौ पॉइंट bank nifty टूटेगा। तो एज इट इज टूटता है तो आप एक छोटा मोटा डिप का इस्तेमाल कर सकते हो। मैं स्टॉप लॉस आपको क्लियर कर देता हूँ।
आप करीब उनचास हज़ार के आसपास बंदे हुए हो, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का हमने स्टॉप लॉस डाला है और हमने बाय रेंज डाली है साढ़े छः सौ, सात सौ वाली। तो आप साढ़े छः सौ, सात सौ इतना मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं, तो आप एक बार अंदर भी आ सकते हो। और आपका एक छोटा सा पॉइंट है, सिर्फ सौ पॉइंट का मैं आपको स्टॉप लॉस दे रहा हूँ, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का एक स्टॉप लॉस लगा लेना और फिर से मार्केट के अंदर मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है। इस बार हमारा टारगेट 49,200 है। मैं रिपीट कर दूं, मेरे अपने टारगेट अचीव हो चुके हैं, ये सिर्फ एनालिसिस के तौर पर मैं आपके सामने पॉइंट रख रहा हूं। मेरा कन्विक्शन अभी उस लेवल का नहीं है जो पहले डिप वाले लेवल का था, मेरा कन्विक्शन थोड़ा सा नीचे है, इसलिए मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि आप बाइंग ऑन डिप करो या तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाओ और शॉर्ट तो बिल्कुल ही मत करो। अगला क्वेश्चन अगर आप शॉर्ट का पूछना चाहते हैं तो समय कम है तो मैं ही इसका जवाब देता हूं। शॉर्ट बिल्कुल नहीं करें। एक के पीसीआर पे चल रहा है bank Nifty पास अभी 49,000 पे आप आ चुके हो, आपके पास सारी चीज़ें नेगेटिव है, उसके बाद भी लिक्विडिटी है। और मैंने स्टार्टिंग नोट में आपको बता दिया कि एफ आईज आ रहे हैं, एफ आईज दो ही जगह पर आते हैं। आप पिछले तीन दिन का डाटा चेक कर लो, आपको आईटी और बैंकिंग दोनों का कॉम्बो दिखेगा। दोनों आपस में अंदरूनी तौर पर दुश्मन है, चलते नहीं है वेटेज के हिसाब से, लेकिन दोनों चले हुए हैं। Bank Nifty भी चला हुआ, आईटी भी चला हुआ है। ये सिर्फ एफ आई का कमाल है जो यहाँ तक आप पहुँचे हुए हो।
ठीक है, तो आपको सारी की सारी रणनीति आपको मिल गई, लॉन्ग की, शॉर्ट की, Nifty bank की और Nifty की। आगे बढ़ने से पहले एक्सपर्ट के पास जाएंगे और उनसे कनेक्ट करेंगे, लेकिन पहले आपको ये बता देते हैं कि एफ एन ओ बैन वाले शेयर कौन से हैं। तो दो नए शेयर बैन में आए हैं और एक शेयर बाहर हुआ है। बलरामपुर चीनी और नालको ये बैन में आए हैं और बंधन बैंक बैन से बाहर आए हैं। तो टोटल जो संख्या है वो है आठ की। Balrampur Chini, Exide, Hind copper, Idea, India cement, SAIL, Zee और नेशनल एल्यूमिनियम, ये तमाम शेयर आज ये बैन में रहेंगे। इसमें आपको थोड़ा सोच समझ के काम करना है। सृष्टि, चलिए मेहमानों से कनेक्ट कीजिए और आगे शो को लेकर चलिए।
जी बिल्कुल, चलिए अब रणनीति Nifty bank Nifty पे आपको बता दी गई है। साथ ही कई सारे stocks हैं जो कि फिलहाल बैन लिस्ट में है और कई सारे ऐसे भी काउंटर्स हैं जो कि खबरों के दम पे आज एक्शन दिखाएंगे, कुछ ही देर में आपके सामने वो रखेंगे। पर उससे पहले आइए चलते हैं हमारे आज के खास मेहमानों के पास और उनसे समझते हैं कि टेक्निकल फ्रंट पे कहाँ दिखेगा एक्शन और कहाँ पे है उनकी नज़र। स्वागत करना चाहेंगे संतोष मीना और अक्षय भागवत का। फिलहाल ये दोनों ही हमारे साथ जुड़े हैं। Very good morning to both of you. And Akshay, सबसे पहले आपसे समझना चाहेंगे, बताइए कौन से stocks रहेंगे आज आपके रडार पे, कहाँ है आपका फोकस?
जी गुड मॉर्निंग सृष्टि सृष्टि जी और सभी पैनलिस्ट को और दर्शकों को नमस्कार। पहले अगर एक बार Nifty की बात करें तो थोड़ा गैप डाउन का सिनेरियो है, ग्लोबल संकेत वीक है, तो पहला हाफ एन आवर बहुत मुश्किल रहेगा क्योंकि जब जब भी गैप डाउन हुआ है गए कुछ ट्रेडिंग सेशन में रिकवरी अच्छी हुई है। तो पहले हाफ एन आवर में मेरा ध्यान रहेगा कि रिकवरी होता है कि नहीं, ये देखना है मुझे। ओवरऑल एक्सपेक्टेशन है कि होल्ड कर जाएगी Nifty, क्योंकि अभी भी ट्रेंड बहुत स्ट्रांग है। बाईस छह सौ, साढ़े छह सौ ये एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है बेसिस स्पॉट Nifty, तो ये सपोर्ट पे बाय करने की रणनीति रहेगी। अगर यहाँ पे मैं stocks की बात करूँ, जो दो stocks मैंने आज चुना है, पहला है इन्फोसिस, 18 अप्रैल को इसके नतीजे हैं, शॉर्ट कवरिंग दिखता हुआ बन रहा है गए दो ट्रेडिंग सेशन में, एक शॉर्ट टर्म बेस भी बन चुका है, तो इसमें मैं 1542 और 1565 ये दो टारगेट्स बना रहा हूँ with a stop loss of 1474। दूसरा ट्रेड है फार्मा क्षेत्र से सन फार्मा, एक डिफेंसिव बेट लेना चाहता हूं क्योंकि वीकेंड है तो फार्मा में थोड़ी सी उछाल आएगी, ये मेरा मानना है। सन फार्मा 1604 का क्लोजिंग था, यहाँ पे ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है, एक कंसोलिडेशन में था, मोमेंटम रिकवर करेगा ये मेरा एक्सपेक्टेशन है, तो इसमें मैं 1645 और 1667 ये दो टारगेट्स बना रहा हूँ, स्टॉप लॉस मेरा बनेगा 1575 का।
ठीक है, तो सन फार्मा यहाँ पे खरीदारी करके चलना है। सिक्सटीन फोर्टी फाइव और एटी सेवन के यहाँ पे टारगेट्स आपको लगाने हैं। स्टॉप लॉस भी आ, आपकी स्क्रीन पे है और एक बोल्ड कॉल, क्योंकि आज tcs के नतीजे आएंगे और उससे पहले IT पे भरोसा जो है अक्षय का दिख रहा है। इन्फोसिस खरीदने की राय दे रहे हैं, उससे जुड़े स्टॉप लॉस और टारगेट्स भी आपकी स्क्रीन पे। और याद रखिए कि कल के सत्र में ग्लोबल बाजारों में नैस्डैक में भी एक ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही थी, तो देखते हैं कि उसका कोई रब ऑफ इम्पैक्ट भारतीय बाजारों पे भी होता है या नहीं। पर संतोष, अब आपसे समझना चाहेंगे, बताइए कहाँ पे है आपकी नज़र? Good morning.
Yes Srishti, good morning and good morning everyone. So सबसे पहले थोड़ा सा मैं Nifty bank Nifty पे बोलना चाहूंगा, जो डिम्पी ने हाईलाइट किया है कि एफआईएस ने अपना गियर शिफ्ट किया है। अप्रैल की सीरीज की शुरुआत से ही वो एफ एंड ओ में धीरे धीरे लॉन्ग साइड बनाते गए और पिछले एक दो दिनों में कैश मार्केट में भी उनकी तरफ से एग्रेसिव बाइंग देखने को मिलती है। नॉर्मली ऐसा ही होता है, पहले वो एफ एंड ओ में गियर शिफ्ट करते हैं, then cash मार्केट में उनकी तरफ से बाइंग आती है। और हिस्टोरिकली ये देखा गया है कि इलेक्शंस के पहले एफआईएस का फ्लो बढ़ते दिखता है। तो मुझे लगता है ये जो आज गैप डाउन हो रहा है इसको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी के रूप में लेना चाहिए। मुझे लगता है ये एक तेईस हजार के इमीडिएट टारगेट देखने को मिल सकते हैं Nifty में, और bank Nifty शायद हमको पचास हजार के टारगेट दे सकता है। तो आज का ये गैप डाउन एक बाइंग अपॉर्चुनिटी के रूप में रहेगा। stocks की बात करें तो अप्रैल मंथ कमोडिटी के लिए के हिसाब से बहुत ही बढ़िया रहा है और April is all about commodity. और मुझे लगता है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर एक कमोडिटी सेगमेंट के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। हमने मेटल में तेजी देखी, ऑयल एंड गैस में देखी और, अ, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में केमिकल stocks में एक मोमेंटम देखने को मिला था। तो मेरा स्टॉक रहेगा दीपक नाइट्राइट, वहां पे एक बहुत ही अच्छा चैनल का ब्रेकआउट आया है, स्टॉक अपने इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस के ऊपर निकला है। तो यहाँ पर टारगेट रहेगा टू थ्री सेवन फाइव का, स्टॉप लॉस रहेगा टू टू फाइव जीरो का। सेकंड है मेरा फेडरल बैंक। बैंकों में मुझे लगता है कि अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। फेडरल बैंक का चार्ट भी काफी अच्छा हो रहा है, इसने दो सौ दिन के मूविंग एवरेज पे एक बहुत अच्छा बेस बनाया था और नॉर्मली गोल्ड का भी इसको फायदा मिलता है, गोल्ड की तेजी को, क्योंकि गोल्ड बैंकिंग में, गोल्ड बैंकिंग में वन ऑफ द, अ, इस प्लेयर है, तो यहाँ पे खरीदारी करना चाहिए। वन सिक्सटी फोर का टारगेट रहेगा, वन फिफ्टी सेवन का स्टॉप लॉस रहेगा।
ठीक है, फेडरल बैंक यहाँ पे हमने देखा था कि वेंसडे के सत्र में डे हाई पे जाते हुए क्लोज हुआ था। उसके बाद यहाँ पे संतोष का जो भरोसा है वो कायम है। 164 के टारगेट्स, 157 का यहाँ पे आप स्टॉप लॉस लगा के चलिए। और bank Nifty पे भी एक बाय रिकमेंडेशन और एक बुलिश कॉल इनफैक्ट आती हुई संतोष की तरफ से। और दूसरा काउंटर है दीपक नाइट्राइट, जहाँ पे पूरे केमिकल स्पेस में अच्छा एक्शन देख रहे हैं। दीपक नाइट्राइट पे इनका भरोसा है। तो ये थी हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से कॉल। कुछ ही समय में और भी एक्सपर्ट्स जुड़ेंगे हमारे साथ, पर आइए उससे पहले समझ लेते हैं कि क्या कुछ अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं चौथी तिमाही के और कौन से stocks हैं जो कि खबरों में हैं। और ये जानने के लिए चलेंगे हमारे सहयोगी शरद के पास। शरद, वेरी गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो आप बताइए कि Q4 updates कहाँ पे आए हैं और कौन सी कंपनीज फोकस में हैं।
Good morning Srishti. The Q four update बात करें तो आशियाना हाउसिंग के जो Q4 अपडेट्स आए हैं ऑपरेशनली बहुत स्ट्रॉन्ग देखने मिली हैं। सेल्स लगभग डबल हो चुका है, 860 करोड़ का जो ये आंकड़ा है एंड ओवरऑल बुकिंग्स में भी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने मिली है। दूसरा स्टॉक फोकस में रहेगा मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर। यहाँ पे याद रखिए दो साल बाद उन्होंने दो हाइक्स लिए थे स्मॉल स्पेस पे, उसके कारण जो है रेवेन्यू में एक बम्प अप आया है। 15 percent year on year basis पे ग्रोथ देखने मिला है। बी टू सी सेगमेंट में भी 18 परसेंट का ग्रोथ आया है और इम्पॉर्टेंटली कंपनी जो अपनी डेट रीपेमेंट कर दी है। मार्च के क्वार्टर में आप कह सकते हैं, महीने में कह सकते हैं कि अब कंपनी कर्ज मुक्त है। अब हमारा तीसरा कंपनी रहेगा फीनिक्स मिल्स। यहाँ पे largely inline set of numbers आए थे ऑपरेशनली देखा जाए तो, और जो कंजम्पशन नंबर्स हैं वो लगभग आप कह सकते हैं 2800 करोड़ का पा, पा, पार किया गया है। ये आंकड़ा 27 percent year on year basis पे ग्रोथ देखने मिली है। तो overall Q four updates inline to strong देखने मिले हैं।
ना मेट्रोपोलिस और फीनिक्स मिल्स इनके क्यू फोर हैं और इसके चलते ये फोकस में रहेंगे। शरद, खबरों के दम पर कहां पर आज एक्शन होगा, क्या है stocks न्यूज?
जी बिल्कुल अभिषेक, भारती एयरटेल फोकस में रहने वाला है। उनकी जो आर्म है जहां पे उनका 70 परसेंट स्टेक होल्डिंग है भारती हेक्साकॉम, आज लिस्टिंग होने वाली है। ग्रे मार्केट प्रीमियम सजेस्ट कर रही है 10 से 15 परसेंट का प्रीमियम लिस्टिंग देखने मिल सकता है। और नोट कर लीजिए आईपीओ प्राइस पाँच सौ सत्तर रुपये प्रति शेयर पे है और ये जो सब्सक्रिप्शन हुई है ऑलमोस्ट 30 गुना हुआ है। vodafone idea भी हमारा दूसरा स्टॉक है, फोकस में रहेगा और हमारे ET Now Swadesh के खबर पे मुहर भी लगा है कि वो रेस कर रहे हैं एफपीओ, लगभग आप कह सकते हैं अट्ठारह हज़ार करोड़ रेस करने वाले हैं और जो एफपीओ का स्टार्टिंग डेट है वो 18 अप्रैल से 22 अप्रैल तक रहने वाला है। ऑफकोर्स टीसीएस के चौथे तिमाही के नतीजे भी आ जाएंगे साढ़े तीन बजे के बाद। एक्सपेक्टेशंस है कि ये जो है अनुमान से बेहतर नतीजे देखने मिल सकती है, जहाँ पे सीसी रेवेन्यू ग्रोथ का लगभग 1.2 परसेंट सीक्वेंशियल ग्रोथ का एक्सपेक्टेशंस है और एक रिकवरी बीएफएसआई सेगमेंट में भी देखने मिल सकती है। हमारा चौथा स्टॉक रहेगा सन फार्मा।
अब यहाँ उनकी जो दादरा फैसिलिटी है वहाँ पे देखा जाए तो यूएसएफडीए द्वारा जो है ओ ए आई दर्ज मिल गया है, यानी कि ऑफिशियल एक्शन इनिशिएटेड। हालांकि ब्रोकरेज का मानना है कि कोई सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट नहीं देखने मिलेगी। उनो मिंडा भी फोकस में रहेगा। उन्होंने जो है एक लैंड पार्सल खरीदी है हरियाणा में, जहां पे लगभग 540 करोड़ वो इन्वेस्ट करने वाले उस प्लांट में अगले पाँच साल में। महाराष्ट्र सीमलेस को भी एक बड़ा ऑर्डर आया है। देखें तो लगभग 700 करोड़ का ये ऑर्डर जो है देखने मिला है ओएनजीसी से, जहां पे वो सीमलेस पाइप्स की जो है सप्लाई होने वाली है। और हमने ET Now Swadesh में ये ट्रेंड पहले ही पकड़ लिया था, जहां पे ऑयल एंड गैस के जो इंफ्रा थीम है उसको लेके जो है बहुत ज़्यादा ऑर्डर फ्लो देखने मिल रही है। आखिर में डॉक्टर रेड्डीज भी फोकस में रहेगा। उन्होंने लॉन्च किया है माइग्रेन मैनेजमेंट डिवाइस यूरोप के मार्केट्स में, और नज़रिया ये भी आ रहा है कि और इंटरनेशनल मार्केट्स में एक्सपेंशन इस प्रोडक्ट की देखने मिल सकती है। ये कमेंट्री मैनेजमेंट की आ रही है। तो ये सारे stocks हैं जो खबर के दम पे आज फोकस में रहेंगे।
हम्म, ठीक है, शुक्रिया शरद। आज वैसे तो बहुत ज़्यादा खबरें नहीं हैं, लेकिन जो कुछ stocks आपको शरद ने बताए हैं उस पर आप ज़रूर फोकस करके चलिए। लेकिन क्या रिपोर्ट्स हैं दमदार, कहाँ पर हमारा फोकस रहेगा, नज़र कहाँ पर रहेगी, बताने के लिए आशीषा हमारे साथ है। आशीषा बताइए क्या है ब्रोकरेज रिपोर्ट्स?
सबसे पहले इनिशिएटिंग कवरेज रिपोर्ट्स जो आई है उस पर नजर डालेंगे। Entero health care recently listed entity है, जेफरीज की रिपोर्ट आई है जहां उन्होंने खरीदारी की राय के साथ कवरेज इनिशिएट किया है। 1510 रुपीस प्रति शेयर का लक्ष्य दिया है। जेफरीज करंट मार्केट प्राइसेस से कंपेयर करें तो 50% का अपसाइड देखता है। उनका मानना है कि 20% का organic revenue growth company report कर सकती है सीएजीआर बेसिस पर एफ वाई ट्वेंटी फोर से 26 के पीरियड में 44% का रेवेन्यू ग्रोथ और करीब करीब 8 टाइम्स पैट बढ़ सकता है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 8 गुना बढ़ सकता है। तो पॉजिटिव रिपोर्ट है एंटेरो हेल्थ केयर पर 1510 रुपीज़ प्रति शेयर का लक्ष्य। इसके अलावा कुछ सीडीएमओ प्लेयर्स पर रिपोर्ट आई है गोल्डमैन सैक्स की। 3 नेम्स इस सेक्टर में से जिस पर कंपनी ने इनिशिएट किया है कवरेज। सिंजीन और न्यूलैंड को खरीदारी की राय दी है और लॉरस लैब्स को बिकवाली की राय दी है। उनका मानना है कि अर्निंग्स में कुछ स्ट्रीट एक्सपेक्टेशन से कमज़ोर नतीजे कंपनी रिपोर्ट कर सकती है, जिसके चलते लॉरेन, लॉरस लैब्स पर बिकवाली की राय दी है। इसके अलावा क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण की बात करते हैं, जहां गोल्डमैन सैक्स ने खरीदारी की राय के साथ इनिशिएट किया है कवरेज और 1788 रुपीज़ प्रति शेयर का लक्ष्य रखा है। उनका मानना है कि कंपनी 21% का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स सीएजीआर और लेंडिंग सीएजीआर 24% का रिपोर्ट कर सकती है। तो अर्निंग्स आउटलुक काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जिसके चलते क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण पर यह पॉजिटिव रिपोर्ट गोल्डमैन सैक्स से आई है। इसके अलावा मक्वेरी की रिपोर्ट है इंडस्ट्रियल्स पर, कुछ सारे नाम्स हैं इस सेक्टर पर।
Cummins, BEL, L&T और कार्बोरैंडम यूनिवर्सल इन पर इनके टॉप पिक्स है इंडस्ट्रियल सेक्टर से। इसके अलावा एबीबी और सीमेंस पर उन्होंने न्यूट्रल रेटिंग दी है। उनका मानना है कि नियर टर्म में वॉलेटिलिटी हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल आउटलुक अभी भी इंटैक्ट है, जिसके चलते उनके top picks Cummins, BEL, L&T और कार्बोरैंडम यूनिवर्सल रहेंगे। इसके अलावा इंटरग्लोब एविएशन पर एक्सिस कैपिटल की रिपोर्ट आई है, जहां उन्होंने स्टॉक को डाउनग्रेड किया है। पहले खरीदारी की राय थी, अब ऐड की राय दी है। उनका मानना है कि लास्ट एक महीने में करीब करीब 22 परसेंट का उछाल इस काउंटर पर देखने को मिला है, जिसके चलते अब आगे चलते हुए शायद अपसाइड लिमिटेड रह सकता है इंटरग्लोब एविएशन पर। उन्होंने टारगेट प्राइस मार्जिनली बढ़ाया है, फोर थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ प्रति शेयर का टारगेट दिया है और उनका मानना है कि अब बिकॉज स्टॉक बहुत चल चुका है, लिमिटेड अपसाइड देखने को मिल सकता है। और लास्ट में मेटल काउंटर पर एक रिपोर्ट आई है एक्सिस कैपिटल की। मेटल्स पिछले कुछ दिनों से फोकस में रहे हैं, जिसके चलते ये रिपोर्ट आई है एक्सिस कैपिटल की। हिंडाल्को उन टॉप पिक है, उन्होंने टाटा स्टील को डाउनग्रेड किया है, अब बिकवाली की राय दी है। और जेएसडब्ल्यू स्टील, जेएसपीएल और सेल पर भी उन्होंने अब बिकवाली की राय दी है। उनका मानना है कि फेरस स्पेस से कंपेयर करें तो नॉन फेरस स्पेस काफ़ी अट्रैक्टिव नजर आ रहा है और हिंडाल्को इनका टॉप पिक है। तो मेटल सेक्टर पर एक्सिस कैपिटल की रिपोर्ट, जिसके चलते मेटल stocks पर भी स्ट्रीट की नजर रहेगी।
मेटल्स चले भी हैं काफ़ी और हिंडाल्को भी काफ़ी अच्छा चला, वेदांता भी काफ़ी अच्छा चला। जो नहीं चलने वाले शेयर्स थे वो दोनों भी बहुत तेज़ी से चले। टाटा स्टील, सेल ने तो खैर कमान संभाली रखी है। ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स और थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर रही हैं कि इस साल बढ़िया रहेगा। आपने कुछ मिनट पहले अभी आपने संतोष मीना को भी सुना था, उन्होंने कहा ये मेटल्स के लिए यानी कि कमोडिटीज़ के लिए इस साल पूरा बेहतर रहेगा। तो ये सारी चीज़ें ना आपस में कनेक्ट कर रही हैं, थोड़ा चाइना वाला फैक्टर्स भी है, बहुत सारी चीज़ें ग्लोबल मार्केट्स के अंदर ये एंटिसिपेशन भी है कि थोड़ा दरें घट जाएंगी आगे चल के। तो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं अपने आप में हिट करती हैं, एक दूसरे को कनेक्ट भी करती हैं। खैर आगे काम करते हैं। रत्नेश गोयल हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनकी भी ट्रेडिंग कॉल्स आप नोट कर लीजिएगा। संतोष सर की और अक्षय भागवत की आपके पास आ चुकी हैं। रत्नेश सर की कॉल्स को नोट कीजिएगा, फिर हम क्वेश्चंस के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। रत्नेश जी गुड मॉर्निंग, बताइए सर कौन से सौदे हैं आपके?
हाँ, good morning Nipin ji, good morning everyone, सभी दर्शकों को सुप्रभात। बाजार गैप डाउन खुलने के साथ में मुझे ऐसा, ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा नीचे में सपोर्ट हमको जल्दी देखने को मिल जाएगा और रिकवरी नीचे से गैप डाउन खुलने में आने की उम्मीद है।
Good morning.
तो मेरे दो बाय, दोनों बाय रहेगी, दोनों कंडीशनल बाय है। पहला मैकडॉवल, मैकडॉवल में काफी अच्छा लंबा कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, तो 1210 के ऊपर यहाँ पे लेना है, ग्यारह सौ अस्सी रुपए का स्टॉप लॉस लगाएंगे और 1250 के टारगेट यहाँ पे मुझे आते हुए दिखाई देता है। पेट्रोल में परफेक्ट राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन दिख रहा है यहाँ पे, इसमें इंट्राडे नहीं पोजिशनल भी ट्रेड लिया जा सकता है, पर मैं अभी हालांकि जो लेवल दे रहा हूँ इंट्राडे के लिहाज से दे रहा हूँ, तो इसमें तीन सौ बारह रुपए के ऊपर बाय करना, तीन सौ सात रुपए का स्टॉप लॉस लगाना, तीन सौ बीस रुपए का टारगेट मुझे यहाँ पे आते हुए दिखाई देते हैं।
ठीक है, तो रत्नेश सर के आपने दोनों के दोनों देख लिए, यूनाइटेड स्पिरिट्स वगैरह। अच्छा, ये लिकर वाले stocks हमने भी कई बार आपको नोटिस करवाए हैं और आप देख भी पा रहे हो कि बहुत बढ़िया चल रहे हैं। ये छोटा सा गैप देते हैं, एग्जाम्पल दो परसेंट नीचे आते हैं तो छः परसेंट ऊपर जाते हैं, दो परसेंट नीचे आते हैं छः परसेंट ऊपर जाते हैं। अगर आप इनका चार्ट दिखाना चाहें महीने भर का तो आपको थोड़ा और आइडिया लग जाएगा, महीने का नहीं पंद्रह दिन का भी दिखाएंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक, एक काम मैं करता हूँ, आपको ना सभी टेक्निकल एनालिस्ट के जिनकी भी कॉल्स आई हुई हैं वापस से रिपीट कर देता हूँ, फिर हम क्वेश्चंस के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। पहले जरा संतोष सर की कॉल्स को स्क्रीन पे लेके आइएगा। प्रोड्यूसर साहब, संतोष सर की कॉल्स पहले पहले चलाइएगा। उसमें उन्होंने Nifty bank Nifty already bullish stance रखा अपना, bank Nifty पे ऑलरेडी पचास हज़ार तक के भी टारगेट दे रहे हैं वो, जिससे हमने भी आपके सामने रखे हुए हैं। इसके अलावा स्टॉक स्पेसिफिक उनका दीपक नाइट्रेट है, तेईस पचहत्तर का टारगेट है, और दूसरा है फेडरल बैंक, एक चौंसठ रुपये का टारगेट है। तो दोनों आ, ये पोजिशनल चेंज होने वाले शेयर्स हैं, एक तो बैंकिंग का मिड कैप बैंकिंग में से और एक केमिकल सेगमेंट में से है। अब लेके आइए जरा रत्नेश, रत्नेश इनकी अक्षय पी भागवत की कॉल्स। इन्होंने इन्फोसिस दिया है, इन्फोसिस इनकी रिकमेंडेशन लिस्ट में है और आपको पता है कि नैस्डैक चला है, आईटी ऑलरेडी मूव बना चुका है और चल सकता है। इन्फोसिस हमने सबसे पहले आपको नोटिस भी करवाया था। और दूसरा है सन फार्मा, टारगेट होगा इनका सोलह सड़सठ का। इसके अलावा रत्नेश सर ने ऑलरेडी आपको फ्राइडे के मूड एंड माहौल के हिसाब से कुछ शेयर दे दिए हैं, तो आप उसका ध्यान रखिएगा। यूनाइटेड स्पिरिट्स, यूनाइटेड ब्रूअरीज, ये कुछ एक शेयर्स हैं जो सर की लिस्ट में भी हैं। जरा दिखा दीजिए रत्नेश सर की जो कॉल्स हैं वो भी आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगी। आगे बढ़ें, अब एक एक दो दो करके हम शेयर्स लेना शुरू करते हैं। पहले जरा मैं खबरों वाले शेयर्स की तरफ आगे बढ़ता हूं और जरा आइडिया लेता हूं क्या करना चाहिए। vodafone idea अट्ठारह हजार करोड़ रुपया जुटाना चाहती है एफपीओ के जरिए। अट्ठारह से बाईस तारीख के बीच में ये आ, खुल जाएगा इसका एफपीओ और सोलह अप्रैल को एंकर निवेशकों के लिए बोली भी खुल जाएगी। ये जानकारी है, बड़ी रकम है अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की। एक बार जरा संतोष सर आप चेक करेंगे vodafone idea, आपको दिखेगा कुछ नहीं, हाँ ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर की एक रेंज ही दिखेगी। बस मेरे को आपके स्ट्रेंथ पावर बता दो कि ये पावरफुल शेयर है और नीचे तो नहीं जाएगा।
हाँ यस, vodafone idea की बात करें तो ये न्यूज़ के बाद कुछ सेंटिमेंट चेंज हुआ था, बट उम्मीद की जा रही थी कि क्या क्यूआईपी के जरिए आता है ये पैसा। अगर क्यूआईपी होता तो शायद स्टॉक के लिए पॉजिटिव होता, एफपीओ आ रहा है तो I think इतना पॉजिटिव नहीं है। तो देखना होगा ये बारह के लेवल को होल्ड कर पाता नहीं है। बारह इसका दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है, अगर बारह के लेवल को होल्ड किया तो मे बी शायद कुछ बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। तो अभी फिलहाल के लिए एक रेंज है इसकी, नीचे बारह ऊपर चौदह रुपए, तो हो सकता है इसी रेंज में टाइम स्पेंड करेगा। इसी वजह से अगर ये बारह के नीचे फिसल जाता है तो शायद स्टॉक में प्रेशर भी बढ़ सकता है। जो सीएलएसए की रिपोर्ट भी आई तो उन्होंने पांच रुपए का टारगेट दिया, ठीक है बारह रुपए के लेवल को वॉच कीजिए, अगर बारह सौ के नीचे नहीं फिसलता तो शायद स्टॉक में एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है।
ठीक है, बारह के नीचे नहीं फिसलता तो बाउंस बैक देखने को मिलेगा। एक चार्ट में मैं आपकी स्क्रीन पर दिखा भी रहा हूँ आपको, आपको थोड़ा उससे भी आइडिया लग जाएगा कि अच्छा vodafone idea के अंदर प्ले करने का रेंज कैसे रहती है, ऊपर और नीचे की रेंज क्या है। इसमें अगर आप न्यूज़ लाएँ तो ठीक, नहीं लाएँ तो भी ठीक है, लेकिन आपको आइडिया लग जाएगा उस रेंज का। प्रोड्यूसर साहब लेके आइए, जो दो ऊपर के आप माउंटेन्स को देख रहे हैं, मैंने इसको क्लब कर दिया, that is called double bottom double top. तो ये डबल टॉप बना हुआ है, ये तो होगी ऊपर की रेंज, अठारह से ऊपर जाता ही नहीं है, बार बार फिसल जा रहा है। एक अटैम्प्ट फेल, दूसरी अटैम्प्ट फेल, तीसरी अटैम्प्ट बीच में आई थी वो भी फेल हो गई। ये है बारह का लेवल जिस पे सर आपको रिकमेंडेशन दे रहे हैं। इसमें दो सौ दिन की एवरेज भी लगी हुई है, ये इन्वेस्टर एवरेज है। ये गया तो फिर पूरा रास्ता खुल जाएगा, आपके सामने ही है। अच्छा, इसमें हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, सब कुछ आपके सामने ही है। ठीक जी, तो vodafone idea हो गया क्लियर। आगे बढ़े, आप जरा दूसरे शेयर पर आते हैं। उस शेयर का नाम है ऊनो मिंडो, U N O. Ratnesh ji जरा खोलिएगा चार्ट, U N O Minda लिखे आ जाएगा शेयर। 542 करोड़ रुपए का निवेश कर रही है अगले पाँच साल में कंपनी, और बढ़िया जमीन वगैरह लेके प्लांट एक्सपेंशन करेगी। ये हरियाणा में किया जा रहा है, जो कि ऑटो ऑटो एंसलरीज का हब है। जरा चेक कीजिए सर, पॉजिटिव खबर है ये।
यूनो मुंडा में परफेक्ट है, काफी अच्छे ग्राउंडिंग फॉर्मेशन का ब्रेकआउट यहाँ पे हमको देखने को मिला था, कंटिन्यू हाई रही और ये आउट परफॉर्म भी कर रहा है इंडेक्सेस को। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आज की गिरावट में कारण से थोड़ा बहुत भी नीचे मिल जाता है ये, हालांकि बहुत अच्छा सपोर्ट है सात सौ पच्चीस रुपए का इसको, पर अगर थोड़ा सा गिरावट के कारण और थोड़ा सा कभी नीचे खुलता है तो बहुत अच्छा है। यहाँ पे बाइंग रेंज मिलेगी सात सौ दस से सात सौ रुपए के आसपास में, वहां पे बिल्कुल इसको लेना चाहिए। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में बैठेगा, छह सौ अस्सी रुपए का स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए। ऊपर में टारगेट इसमें जो बनते दिखाई देंगे, अगर डीप में से गैप डाउन खुलने के बाद में वापस से ऊपर आता है तो जो पहला इंटरडे में टारगेट बन सकता है वो बनेगा सात सौ चालीस का, और कोई पोजिशनल लेना चाहता है तो मुझे ऐसा लगता है बड़ी तेजी यहाँ पे बन, बनने को अभी भी तैयार है, जो कि इसको आठ सौ रुपये तक के लिए पोजिशनल लेके जा सकते हैं।
ठीक है, आठ सौ रुपये तक के लिए पोजिशनल बेट रत्नेश जी की तरफ से ऊनो मिंडा पे खबर के दम पे यहाँ पे आज दिख सकता है एक्शन पर। अब फोकस शिफ्ट करते हैं कुछ डायग्नोस्टिक कंपनीज पे, क्योंकि वहाँ पे भी अच्छा एक्शन देखने को मिल रहा है। मेट्रोपोलिस इसको लेकर फोकस में है। कंपनी के चौथी तिमाही के अपडेट्स आए, पंद्रह परसेंट की इन्होंने ग्रोथ दर्ज की है अपनी आय में, साथ ही वॉल्यूम के फ्रंट पे, प्राइस के फ्रंट पे यहाँ पे भी अच्छी ग्रोथ का सपोर्ट मिल रहा है। और हम देख भी रहे हैं कि पिछले छः दिन से लगातार जो है मेट्रोपोलिस का जो स्टॉक है वो ऊपर की तरफ जा रहा है, पर क्या इसके चलते जो है डॉक्टर लाल में भी एक्शन देखने को मिल सकता है? अक्षय, इससे आपके बारे में आपसे राय जानना चाहेंगे। मेट्रोपोलिस आज अगर गैप अप होता है तो क्या यहाँ पे पार्टिसिपेट करना चाहिए? बड़े टारगेट्स क्या निकल कर आ रहे हैं? और क्योंकि आ, पूरे डायग्नोस्टिक स्पेस की जो चाल है वो एक तरह की देखने को मिलती है, जिस तरीके की ग्रोथ मेट्रोपोलिस ने देखी, हो सकता है कि डॉक्टर लाल के भी कुछ दिनों में अच्छे अपडेट्स आए, तो क्या इस सेंटिमेंट से डॉक्टर लाल में भी कोई बेट लें?
सृष्टि जी, पहले मेट्रोपोलिस की बात करें तो 1830, 1830 ये बहुत ही एक अहम रेजिस्टेंस है। अब देखें तो दो इंस्टेंसेस में प्राइस रिजेक्शन मिला है, एक तो अक्टूबर 2022 में और फरवरी दो महीने पहले। तो मैं 1830 के लेवल पे बहुत वॉच वॉच करूँगा। अगर ये लेवल के ऊपर सस्टेन होगा तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट मिलेगा और ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में आ जाएगा, जहाँ पे आपके 2150 से 2200 तक बन सकते हैं। तो ब्रेकआउट के, के बाद ही आप ये ट्रेड में पार्टिसिपेट कीजिए। और अगर डॉक्टर लालपथ लैब्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो चार्ट स्ट्रक्चर है, एक पॉसिबल बॉटम फॉर्मेशन के संकेत दे रहे हैं मुझे 2000 के स्तर पे। उसके बाद जो है ट्रेडिंग में काफी वॉल्यूम्स और एग्रेशन देखने को मिला है, बट गए चार पाँच ट्रेडिंग सेशन में थोड़ा सा डलनेस है, वॉल्यूम काफी सबड्यूड है। पर जिस तरीके का सेटअप है, मान, मेरा मानना है कि लालपथ लैब में शायद एक अच्छा मोमेंटम रिगेन कर जाए, तो ट्रेडिंग के लिहाज से आप इसमें पार्टिसिपेट करें। 2450 तक एक बाउंस बैक में आपके टारगेट बन सकते हैं और सपोर्ट बनेगा इसका 2260 का। तो doctor Lal, Lalpath labs for short term trading आप पार्टिसिपेट करें और जो मेट्रोपोलिस है उसमें एक लेवल बेस्ड ट्रेड है, उसके बाद ही आप उसमें पोजिशनल बाय की मैं राय रखूँगा।
ठीक है, तो clear strategy doctor Lal PathLab यहाँ पे 2450 तक के टारगेट्स आते हुए दिख सकते हैं। डॉक्टर लाल का जो सेटअप वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मेट्रोपोलिस अगर 1830 के ऊपर निकल कर सस्टेन करता है तभी आप इसमें एक बेट लें, उसके बाद ऊपर के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। डायग्नोस्टिक स्पेस में जितने भी पेन पॉइंट्स थे वो धीरे धीरे जाते हुए दिख रहे हैं। ऑनलाइन का कंपटीशन, प्राइसिंग का प्रेशर, तो जिस तरीके से नंबर्स आ रहे हैं कहीं ना कहीं वो भी एक अच्छी तस्वीर सामने रख रहे हैं, पर देखते हैं कि मोमेंटम सस्टेन होता है या नहीं चार्ट्स के फ्रंट पे। पर फोकस करेंगे एक और काउंटर पे, पिरामल एंटरप्राइज। यहाँ पे भी संतोष एक बार आप राय दीजिए, पिछले दो दिनों में थोड़ा सा अच्छा एक्शन देखने को मिला है, स्टॉक फिर से ऊपर आने की कोशिश कर रहा है और आज खबर यह है कि इसने 500 करोड़ पूर्वांकुरा के प्रोजेक्ट्स में लगाए हैं, बैंगलोर की इनकी जो प्रॉपर्टी है वहाँ पे। आ, बहुत बड़ी खबर तो नहीं है, पर चार्ट्स पे आप कैसे देख रहे हैं पिरामल एंटरप्राइज को, क्योंकि मैं देख रही थी 850 का एक अच्छा सपोर्ट लेकर ये स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, पर क्या ये ऊपर के लेवल्स दिखा सकते?
यस, पीएल की बात करें तो पीएल बाउंस बैक जरूर कर रहा है, लेकिन इसको मल्टीपल हर्डल्स आएँगे। इमीडिएटली आपको नौ सौ रुपए के आसपास इसको हंड्रेड डे मूविंग एवरेज आ रहा है, उसके ऊपर निकलता है तो फिर साढ़े नौ सौ के आसपास इसको टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज आएगा। सो काउंटर थोड़ा सा डाइसी भी होता है, तो एग्रेसिव जिसके पास है वो जरूर बने रह सकते हो। मैं फ्रेश ट्रेडिंग की सलाह नहीं दूँगा क्योंकि मल्टीपल रेजिस्टेंस है और काउंटर का थोड़ा सा नेचर भी डाइसी होता है। Better to avoid this counter.
ठीक है, पिरामल एंटरप्राइजेस को अवॉइड करने की सलाह है। आ, कुछ और शेयरों की तरफ बढ़ेंगे। इंडिगो में हमने देखा था कि बहुत शानदार चाल परसों के सत्र में आई थी, करीब करीब पाँच परसेंट ये शेयर चला था और रिकॉर्ड ऊंचाई पर भी पहुंच गया है, अड़तीस सौ रुपये का भाव पार कर लिया इंडिगो ने। रिपोर्ट्स अच्छी आई हैं, इन्वेस्टेक की इस पर होल्ड की रेटिंग है और लक्ष्य को बढ़ाकर कर दिया है चार हज़ार पचास रुपये का, और एक्सिस कैपिटल ने जो लक्ष्य दिया है वो दिया है चार हज़ार एक सौ का, यानी कि चार हज़ार रुपये से ऊपर के लक्ष्य अब निकल के आ रहे हैं इंडिगो के लिए। अब शेयर चल भी रहा है और अच्छी चीज़ ये है कि देखिए गर्मी की छुट्टियों का सीज़न है, ये एक तरह से हॉलिडे सीज़न भी होता है, तो ये शेयर चल रहा है। इस पर अपने एक्सपर्ट्स की व्यू लेंगे, लेकिन इसके पहले जरा एक बार अपने editor in chief Nikunj Dalmia के कर, कर लेते हैं स्वागत। निकुंज सर, गुड मॉर्निंग। आज से शुरुआत हो जाएगी, कह सकते हैं कि फॉर्मल तरीके से टीसीएस के नतीजों के साथ, लेकिन आपसे व्यू चाहेंगे सर vodafone idea को लेकर, और जहां तक मुझे लग रहा है मैं ही दू, दूसरी, दूसरी या तीसरी बार आपसे इस पर पूछ रहा हूँ। अठारह हज़ार करोड़ रुपए का एफपीओ आ रहा है, आ, किस तरह से आप देख रहे हैं इस एफपीओ को? और क्योंकि हम देख रहे हैं कि सरकार का तो कन्विक्शन है और प्रमोटर और कंपनी भी अपनी तरफ से एफर्ट्स मारते हुए दिख रहे हैं।
देखिए you know Abhishek, vodafone idea एक ऐसा स्टॉक है जो एक फियर और उम्मीद, हम जी में बोलते हैं फियर और ग्रीड, यहाँ पर मैं बोलूँगा फियर और उम्मीद, उन दोनों वर्ड्स पर चलता है। जब कुछ भी हम देखते हैं मार्केट के अंदर फंड रेज को लेकर के बात होती है, एक उम्मीद आ जाती है कि आइडिया के साथ आइडिया की बैलेंस शीट ठीक हो जाएगी, मार्केट शेयर वापस आ जाएगा, यह एक छोटा नंबर थ्री प्लेयर है, यह वापस बड़ा हो जाएगा। फियर यह है कि भाई जो कंपटीशन है वह रियल है, भले वो भारती की तरफ से हो या जियो की तरफ से हो। भारत आइडिया ने अपना मार्केट शेयर लूज़ करा है, उनका जो मेन मार्केट शेयर है वो वॉइस में है जो कि एक तरह से ख़त्म हो रहा है। डेटा के अंदर उनके पास कोई बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म नहीं है, इसके अंदर केपेक्स की रिक्वायरमेंट लगातार रहेगी। You know the telecom sector has move from four G to five G और फाइव जी के बाद सिक्स जी आने वाला है। तो अगर आप अभी कंपनी को रिस्क कैपिटल डाल करके, अगर आप सर्वाइवल कैपिटल डाल डाल करके इसको अगर चला भी देंगे तो क्या कंपनी फ्यूचर रेडी रहेगी। मेरा ये मानना है कि एक आइडिया एक ऐसा स्टॉक है जो कि ट्रेडर्स उसको हमेशा प्रेफर करते हैं। डबल डिजिट स्टॉक है, लिक्विड है, स्प्रेड्स इसके अच्छे हैं। तो इस स्टॉक के अंदर अक्सर हम देखते हैं कि जो बिग प्राइस एक्शन आता है वह आता है एच एन आई का या फिर ट्रेडर का। अगर आप एक ट्रेडर हैं और एक एच एन आई हैं तो In the near term of course इस न्यूज़ की वजह से आइडिया के स्टॉक को सहारा मिलेगा। मगर आप क्या एक लंबा व्यू ले सकते हैं, जैसे आप भारतीय एयरटेल पर लंबा व्यू ले सकते हैं, आप रिलायंस जियो के मॉडल पर लंबा व्यू ले सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि vodafone idea में कैपिटल इन्फ्लोजन आने की वजह से आप लंबा व्यू ले सकते हैं, बिकॉज इनकी प्रॉब्लम कैपिटल नहीं है, इनकी प्रॉब्लम है कि जो मार्केट के जो डायनेमिक्स हैं उनके अंदर कंपटीशन आ गया है, उनके अंदर डायनेमिक्स इतने ज़बरदस्त तेज़ी से बदले हैं कि आइडिया एक as a company has really lost. मतलब सबने अगर 100 मीटर की लंबी छलांग लगाई है तो आइडिया ने केवल 15 मीटर की छलांग लगाई है।
हम्म। देखो सर, अभी जो धीरे धीरे करके आईटी कंपनीज का हमने मोमेंटम वापस से मार्केट पे आते हुए देखा, आज टीसीएस के नंबर्स भी हैं, कुछ कनेक्ट करेंगे आप टीसीएस के नंबर्स, आईटी का मोमेंटम, नैस्डैक का चलना?
देखिए नैस्डैक जो चल रहा है वो डिफरेंट टाइप ऑफ कंपनी से चल रहा है, उनको हम बोलते हैं मैग्निफिसेंट सेवन, जिसके अंदर लार्जली एआई की वजह से जो कंपनीज के अंदर चेंजेस आ रहे हैं उनकी वजह से वो चल रहा है, भले वो माइक्रोसॉफ्ट हो या एनवीडिया हो। तो नैस्डैक और इंडियन आईटी के अंदर कोई डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है। अगर कोरिलेशन सही होता तो इस साल आईटी के लिए बहुत बड़ा साल रहता, मगर ऐसा नहीं है। नैस्डैक इस साल डबल डिजिट ऊपर गया है, मगर इंडियन आईटी शेयरों के अंदर ऐसा नहीं हुआ है। अब बात करते हैं आईटी सेक्टर के नतीजों की। देखिए साहब, आईटी सेक्टर से उम्मीद इस बार कम है, क्योंकि एक्सेंचर एक प्रकार का बेंचमार्क सेट कर चुका है कि वह किस प्रकार के नतीजे आएंगे। मगर अगर टीसीएस आकर के कुछ डिफरेंट बोलता है, डिफरेंट मतलब कि भाई वर्स्ट इज बिहाइंड अस, हम एक डबल डिजिट ग्रोथ जो एस्पिरेशनल नंबर था एक रियलिस्टिक नंबर हो सकता है, हमको लगता है कि we have gone through a decline and the decline is behind us and now next three four five quarter strong growth वापस आने वाली है, तो स्टॉक के अंदर हम देख सकते हैं कि कुछ दिन के लिए आउट परफॉर्मेंस आएगा। मगर इरिस्पेक्टिव ऑफ जो भी आज हम टीसीएस से सुने, मुझे लगता है डाउनसाइड लिमिटेड है और अपसाइड कैप्ड है। डाउनसाइड इसलिए लिमिटेड है बिकॉज इन कंपनीज में कैश है, इन कंपनीज के अंदर कांस्टेंट बायबैक चलता रहता है। अपसाइड इसलिए लिमिटेड है बिकॉज इनके जो stocks हैं वह कोई बहुत सस्ते नहीं है कि जिससे कोई भी अगर नई चीज़ आती है तो बहुत बड़ी you know छलांग लगा सकते हैं। बिकॉज टीसीएस का स्टॉक जहाँ तक मुझे याद है थोड़े दिन पहले ऑल टाइम हाई पर था, और अगर आप देखें वैल्यूएशंस को तो वैल्यूएशंस अपने हिस्टोरिकल एवरेज से अभी ऊपर ज़्यादा हैं। तो अगर अच्छे नतीजे आए तो हो सकता है इन द नियर टर्म के अंदर पाँच से सात परसेंट का उछाल आ जाए, उससे ज़्यादा मुझे इसके अंदर नहीं लगता है। अगर नतीजे खराब रहे तो चार से पाँच परसेंट का डिक्लाइन आ सकता है, बिकॉज ये कंपनीज रिच हैं, बैलेंस शीट है, इनके अंदर बायबैक चलते रहते हैं, तो उसकी वजह से हम देख सकते हैं कि कुछ सपोर्ट आ जाएगा।
ठीक है निकुंज, मुझे आपसे सीडीएमओ और सीआरओ प्लेयर्स के बारे में जानना था, क्योंकि आज गोल्डमैन सैक्स की एक रिपोर्ट भी आई है जहां पे सिलेक्टिवली उन्होंने तीन काउंटर्स पे इनिशिएट करके अपने राय दी है। बट हम जब देख रहे थे कि ये पूरे स्पेस में हम यूएस की बायोटेक फंडिंग की बात कर रहे थे, वो उम्मीद है कि थोड़ी ठीक होगी, प्राइसिंग प्रेशर को लेके कंसर्न थे, चाइना प्लस वन थी में सब, क्योंकि ये stocks काफ़ी करेक्ट हो चुके हैं ऊपर से कुछ सिलेक्टेड काउंटर्स, तो क्या ये अब मौका है कि लंबी ग्रोथ को लेकर कोई कुछ काउंटर्स में पोजीशन लेने का?
देखिए, फार्मा एक साइकिल फॉलो करता है, माने ना माने अच्छी से अच्छी फार्मा कंपनीज में हम देखते हैं कि साइकिल का इफेक्ट आता है। कोई भी फार्मा कंपनी कुछ भी आकर के बोले जी हमारे पास आईपी है, पी है, स्पेशलिस्ट केमिकल्स, स्पेशलिस्ट फार्मा के अंदर है, जी नहीं, इनके अंदर साइकिल्स होती हैं। कोई साइकिल में ज़्यादा बेनिफिट करता है, कोई साइकिल में कम बेनिफिट करता है। क्या इंडियन फार्मा के अंदर साइकिल टर्न हो चुकी है? कुछ सिलेक्ट प्रोडक्ट्स में साइकिल टर्न हो चुकी है। खास करके अगर मैं बल्क ड्रग्स की कुछ कंपनियों की बात करूँ, अगर मैं C C R O C D M O कंपनियों की बात करूँ, साइकिल टर्न हो चुकी है। साइकिल टर्न होने के कई कारण हैं। चाइना प्लस वन, यूएस के अंदर प्राइसिंग ठीक आ रहा है और इस पूरे सेक्टर के अंदर हमने जो देखा था एक प्रकार का इतना कॉन्सेंट्रेशन हो रखा था नए प्लेयर्स नए प्लेयर्स का, वह भी खत्म हो चुका है। तो C D M O C R O की साइकिल एकदम चेंज हो चुकी है। अब इसके अंदर जो बड़ी कंपनियां हैं उन पर हमेशा नज़र रखिए, खास करके लॉरिस और डिवीज़। मेरा यह मानना है जब कोई भी साइकिल टर्न होती है तो उसको हमेशा वैल्यूएशन के मूल्यांकन से नहीं देखना चाहिए। उनको यह देखना चाहिए कि साइकिल की अपसाइड कितने दिन चल सकती है और साइकिल अगर अपसाइड चल गई तो क्या यह कंपनी मार्केट शेयर गेन और प्रॉफिटेबिलिटी गेन के अंदर हमको सरप्राइज कर सकते हैं। देखिए, शेयर बाजार जब ऊपर की तरफ जाता है तो ये बोलना बहुत मुश्किल है कि बुल रन कहाँ पर ख़त्म होगा। पिछले बुल मार्केट में हमने देखा था पी मल्टीपल Nifty का 25 से 30 के ऊपर गया था, अभी तो वहाँ नहीं है। तो वही साइकिल्स में होता है, जब फार्मा की कोई साइकिल टर्न करती है तो यह एक कम से कम चार से पाँच क्वार्टर के लिए टर्न करती है और उनके अंदर जब पैसा बनता है, बेहिसाब पैसा बनता है उस समय।
ठीक है, फार्मा को लेकर बहुत ही वैल्यूएबल इंसाइट्स सेक्टर को समझने के लिए और इस सेक्टर आप कैसे stocks छांटते हैं उसको लेकर भी बहुत ही काम की बातें आपके लिए। निकुंज सर, बहुत शुक्रिया आज आपका समय देने के लिए और इन तमाम stocks पर अपना व्यू भी शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए आगे बढ़ेंगे और हम बातचीत कर रहे थे इंटरग्लोब एविएशन की, जहां पर रिपोर्ट्स अच्छी आई हैं, चार हज़ार रुपये के ऊपर के लक्ष्य हैं और इंटरग्लोब में हमने तेजी देखी भी है बुधवार को चार से पाँच परसेंट के आसपास की शानदार तेजी, रिकॉर्ड ऊंचाई पर शेयर कारोबार भी कर रहा है और ट्रैवल सीजन भी चल रहा है, गर्मी की छुट्टियां भी हैं बहुत सारी जगहों पर। एक जरा व्यू इस पर चाहेंगे अक्षय आपसे, इंटरग्लोब एविएशन कितनी तेजी आप देख रहे हैं? क्या आपको लगता है कि अप्रैल के अप्रैल में ही ये जो चार हजार रुपए के लक्ष्य जो ब्रोकरेजेस सुझा रहे हैं उसके ऊपर के वो हासिल हो जाएंगे शेयर में?
जी, इंटरग्लोब एविएशन काफी रफ्तार से उड़ान भरा है और अगर आप मोमेंटम देखें तो बहुत ही तेजी से मोमेंटम है। बस थोड़ा नए निवेशकों के लिए मेरा कंफर्ट नहीं रहेगा, क्योंकि चार्ट्स पे आप देखें तो मोमेंटम थोड़ा ओवर स्ट्रेस्ड है, चार्ट्स ओवर बॉट है और काफी हल्की सी एक प्रॉफिट बुकिंग की टिप आपको मिल सकती है। चार्ट में कोई खराबी नहीं है, बस नई एंट्री की खोज है कि कहाँ पे लेना है। तो मैं कहूँगा अगर आपको 3700 से 3750 ये रेंज में मिल जाए तो वापस आपको री एंटर करना है। 3600 का बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और जो 4000 के टारगेट है वो जल्दी आ जाएंगे। जिनके पास होल्डिंग है वो होल्ड करे, 4000 प्लस टारगेट आपको एक से डेढ़ महीने के अंदर दिखेंगे। बस एंट्री के लिए थोड़ा डिप के लिए वेट कीजिए, बाकी व्यू तेज रहेगा इंटरग्लोब एविएशन।
ठीक है, व्यू बुलिश है, एंट्री यहां पर नहीं करनी है आपको। चला बहुत तेज रफ्तार से है, थोड़ा सा नीचे आ जाए, पचास सौ रुपये अगर नीचे आ जाए तो आपके लिए बेहतर एंट्री पॉइंट मिल जाएगा। लेकिन हाँ, ये व्यू कायम है कि चार हजार रुपये ये शेयर जाएगा, एक से डेढ़ महीने के भीतर आपको ये लक्ष्य देखने को मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब स्वागत करेंगे भसीन साहब का। मार्केट के महारथी संजीव भसीन हमारे साथ जुड़ गए हैं। भसीन साहब, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपके ET Now Swadesh पर। भसीन साहब, उनचास हजार का bank Nifty मोमेंटम लगातार बना हुआ है, आप जरा एक व्यू शेयर कीजिए अपना और कोई अपडेट्स हैं तो वो भी बताइएगा।
हाँ, गुड मॉर्निंग अभिषेक, आपको, डिम्पी और सृष्टि को। तो अपडेट ये है कि बाजार में आपको कहा था थोड़ी सावधानी बरतना। अब 49,000 पे ज्यादा आपको हिम्मत वाला नहीं बनना, थोड़ा सा धैर्य रखना है। देखिए, अक्टूबर के महीने में एफआई की पोजिशनल पोजीशन 72% शॉर्ट थी, वो होता है बॉटम, क्योंकि गधे जहां बेचेंगे वहां आपको लॉन्ग होना है, और अब हो गई है 18% लॉन्ग, और जब वो लेने आएंगे तो आपको यहाँ प्रॉफिट बुक करना है। ऐसा बैरोमीटर नहीं है, लेकिन ये हिस्टोरिक होता है। Greed and fear is played out perfectly by them. देखिए, higher yields, higher oil price और froth on the market is telling me कि आज नहीं तो कल थोड़ा सा यहाँ पे आपको संयम रखना चाहिए। मार्केट में जब तक 4-5% की करेक्शन ना आए, you don't have to be over exuberant. Stock specific रही है, इंडेक्स पे मुझे अब कोई तेजी इतनी जल्दी नहीं दिखती, और मुझे लगता है आज की बात छोड़ के आज फिर वापस शॉर्ट कवरिंग, क्योंकि मैग्निफिसेंट सेवन चल रहे हैं, यहां से you must take some money off the table. Earnings को प्ले आउट करने दीजिए, मैक्रोस को प्ले आउट करने दीजिए। तेल में मुझे फिर तेजी दिख रही है, और स्टॉक स्पेसिफिक आपको जैसे कमोडिटीज कही थी, मेटल, स्पेशलिटी केमिकल, वहां आपको रुझान रखना चाहिए। बट ब्रॉडर मार्केट Nifty और bank Nifty में मुझे फुली प्राइस दिखते हैं। आपको अपडेट दे दूं, परसों भी आपको मैंने वेदांता और एसबीएल, एसबीआई लाइफ कहा था, वेदांता 9% बढ़ गया, 260, 65, 70 में आपको ठोक के कहा था वेदांता पौने चार सौ रुपए जाएगा और पौने चार सौ रुपए हो गया। एक महीने में 30% बढ़ा है। सेल, नैल्को, गेल सारे आपके आउट परफॉर्मर्स हैं। आपको ये कहा था बाईस सात सौ की पुट लेके जाना एक सौ साठ रुपए में, और उसमें आपको ढाई सौ का टारगेट दिख जाएगा।
हो सकता है आज ही आपको ढाई सौ रुपए दिख जाए। तो आप अगर सेफ्टी को न्यूट्रलाइज करते हैं, हेज करते हैं, आपके लिए सुविधा रहती है। आज भी मैं सोचता हूं अगर मार्केट में कोई भी थोड़ी सी रैली आएगी, buy some puts and buy protection. आप कहें तो मैं आज के भी पिक्स आपको दे दूं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल आपके वेट कर रहे हैं सर आपके ट्रेड के लिए भी, और आपने अच्छा किया अपडेट पहले ही बता दिया और इंडाइसिस पे भी आपने क्लियर कर दिया कि भाई थोड़ा सावधानी रखो, अब ऐसा नहीं है कि एक ही तरफा हर दिन हर दिन तेज़ी चलती रहेगी। ठीक है भसीन साहब, बताइए अपने शेयर्स बताइए सर आज के।
तो देखिए डिम्पी जी, दो दो कॉल्स हैं, एक बाय एक सेल, और ये ज्यादातर उनके लिए है जो ट्रेडर भी है और और मार्केट में पार्टिसिपेट करते हैं। मुझे लगता है कैपिटल गुड्स में जो तेजी आई है बहुत ज्यादा ऊपर चले गए हैं शेयर, यहाँ से थोड़ी बहुत धीमी आनी चाहिए। एबीबी में मेरा सेल है, I ABB is now trading at 62 times which is very expensive, और इस भाव पे सस्टेनेबल नहीं है। साथ में इनपुट कॉस्ट बढ़ती है, स्टील, कॉपर, निकल, वो इनके लिए नेगेटिव होता है मार्जिन के लिए। सेल एबीबी एट 6660, 6800 का स्टॉप लॉस, साढ़े तिरसठ सौ का टारगेट। और लीवर मुझे बहुत पसंद आ रहा है क्योंकि अगर आपके सीड्स और कॉर्न प्राइसेस वगैरह बढ़ते हैं तो लीवर का पास ऑन इफेक्ट बहुत अच्छा है। लीवर एक कॉन्ट्रेरियन स्टॉक है, अंडर परफॉर्म करता है, लेकिन कंजम्पशन इज बैक. और अगर हम सोचें कि रूरल इनकम बढ़ेगी तो Lever becomes a very good proxy. मुझे लगता है आज से Lever should start to at least market perform. साढ़े बाईस सौ में लीजिए, बाईस सौ का स्टॉप लॉस है, लेकिन मुझे ढाई हजार का टारगेट, माने यहाँ से सात आठ परसेंट दस परसेंट तक की तेजी भी आ जाए लीवर में, मुझे कोई अचंबा नहीं होएगा।
ओके, तो एच यू एल बाय और एबीबी इंडिया यहाँ पे सेल करना है, दोनों ही कॉल्स जो है ट्रेडर्स के लिहाज से। Bhasin ji very good morning. एक सवाल आपसे केमिकल स्पेस पे था, देखिए यूपीएल आपने रिकमेंड किया था, पिछले सत्र में भी हमने एक बढ़िया एक्शन उसमें देखा, पर केमिकल स्पेस में से कोई और स्टॉक है जहाँ पे नज़र रखनी है, क्योंकि फंडामेंटल लिहाज से कई सारे ट्रिगर्स अब सामने आ रहे हैं, प्राइसिंग को लेके थोड़ा सपोर्ट है। um, आप आपकी कोई आ, कोई stocks जो कि आपकी लिस्ट पे और भी हों?
बिल्कुल सृष्टि, देखिए मैंने आपको बहुत पहले भी कहा था, मैंने जब बॉटमिंग आउट थी एसआरएफ और आरती वहां पे किए थे, चार सौ सड़सठ रुपए पे आरती और इक्कीस सौ पचास पे एसआरएफ। अब ये दोनों आउट परफॉर्म है। अभी भी बास्केट लीजिए, Deepak Nitrite, Navin, SRF, Aarti and UPL. आप इनमें ये बास्केट में इन्वेस्टेड रहेंगे तो पैसा कमाएंगे। अब ये नहीं कि एकदम ही आज आप थोड़ा बहुत अभी लीजिए, थोड़ा बहुत नीचे, but don't miss speciality chemical as a space, because simply put उनके अलॉन्ग विद सोडा, हाँ, एंड, एंड टाटा केमिकल, वो मैं नौ सौ, नौ सौ चालीस से कह रहा हूं, इट्स अ पेडिग्री स्टॉक और सोडा एश प्राइसेस जैसे बढ़ रही हैं, ऑल दिस सम्स अप के I think the bottoming of China has happened. और जनरली सृष्टि मुझे तीस साल हो गए जब रेटिंग एजेंसी डाउनग्रेड अपग्रेड करते हैं, that is the bottom and the top. आज दो दिन पहले मैंने सुना चाइना को डाउनग्रेड कर दिया, बस अब आप सोचिए चाइना ही चाइना परफॉर्म करेगा जल्दी में, और मेटल्स और speciality chemical become a proxy to that.
आपका रेटिंग एजेंसीज के साथ में जहाँ पर वो रोक दें वहाँ से वो चलना शुरू, जहाँ वो चलने लगे वहाँ से आपका रुकना शुरू। ये अच्छा एनालिसिस है आपका और आपने प्रूव किया हुआ, आपको मेरे को लगता है बैक टेस्टिंग भी आपकी। भसीन साहब, ये बिना बैक टेस्टिंग के और बिना तीस साल के तजुर्बे के ऐसे आ नहीं सकता। ये किसी के माई के लाल की हिम्मत नहीं ऐसे ले पाए कॉल, ये आप ही ले सकते हो बस।
अरे डिम्पी जी, दो हजार, दो हजार सात में, दो हजार, दो हजार सात में, आठ में, अ, आपको पता है मेरा बॉस न्यूयॉर्क बैठता था और मैं हांगकांग में ट्रैक, ट्रैक डॉयचे बैंक के लिए रन करता था, अ, इंडिया और साउथ कोरिया।
हाँ जी, हाँ,
और मेरे बॉस ने कहा लीमन ब्रदर्स को एस ने अपग्रेड कर दिया उसकी क्रेडिट रेटिंग, उसके एक हफ्ते बाद लीमन ब्रदर्स जीरो हो गया।
हम्म,
तो उसने कहा, उसने समझाया रेटिंग एजेंसीज पे कभी अपना पैसा मत लगाना, नहीं तो बड़ा बड़ा नुकसान पाओगे।
हाँ।
जब वो अपग्रेड करे या डाउनग्रेड करे, लाइटर नोट पे मैं उन पे नहीं, तो समझ लेना। तो उस समय से मेरे बाल उड़े, मैंने कहा भैया रेटिंग एजेंसी से मैं दूर ही रहूंगा, जब वो कहेंगे उससे उल्टा करोगे तो पैसे कमा लोगे। <laughs>
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक है सर। आपके मैं तजुर्बे, आपके एक्सपीरियंस और आपके बॉस की कही हुई बात का रिस्पेक्ट करता हूँ और ये हमको दिखता भी है। कई बार ऐसा होता है कि यूफोरिया में बहुत सारी चीज़ें दिखती नहीं है, धुंध सी छा जाती है, वो धुंध को आप छांटते हो। बहुत अच्छा लगता है सर आपसे बातचीत करके। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you, thank you very much. अब मैं एक और दिल्ली के मेहमान का ही स्वागत करूंगा, आशीष कपूर साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं आज ओपनिंग में, शुक्रवार का दिन है। आशीष सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच आज समय देने के लिए। आशीष, वैसे तो मैं किसी न किसी खबर से आपसे क्वेश्चन पूछता, क्योंकि इस समय थोड़ा थोड़ा मौका और दस्तूर ऐसा है, कोई एक ऐसा शेयर आप मेरे को बता सकते हैं जहां पर वैल्यूएशन का कंफर्ट अभी भी आपके पास हो? एक ही शेयर की बात पूछ रहा हूं आपसे, क्योंकि मार्केट में इस समय बहुत बड़ी खरीदारी या अच्छी खरीदारी करके बनाए रखना भी अपने आप में चैलेंज हो गया। अब कोई एक शेयर आप दे सकते हैं स्टार्टिंग में ही?
शेयर जो मेरे नज़र में है वो है आईटीसी। मेरे मुताबिक स्टॉक ने एक अच्छा खासा करेक्ट भी कर लिया है और दोबारा उस पर रुझान आना शुरू हुआ है। स्टॉक डिफेंसिव भी है, सो अगर मार्केट में किसी वजह से करेक्शन जो कि काफ़ी देर से काइंड ऑफ ड्यू है वो भी आती है तो इसमें कोई बहुत ज़्यादा, बल्कि हो सकता है कॉन्ट्रेरियन इंडेक्स मैनेजमेंट के कारण ये शायद चल भी जाए करेक्शन में। और आइदर वे डाउनसाइड लिमिटेड है। और जैसे भसीन साहब ने भी थोड़ी देर पहले बोला, मेरे मुताबिक कंज्यूमर सेक्टर में काफ़ी देर से परफॉर्मेंस नहीं आई, तो और जिस तरह से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं रूरल इनकम में इंक्रीज होना और आगे चल के पूरी जो कंज्यूमर जिस तरह से यू नो डिस्पोजेबल इनकम्स बढ़ रही हैं, वो सबका आईटीसी लीवर को फायदा होना ही होना है। आईटीसी मेरी पिक है क्योंकि आईटीसी मेरे मुताबिक बहुत ट्रिगर्स हैं आगे चल के, इनके कई बिजनेसेस अलग से लिस्ट भी होने की संभावना है। प्लस स्टॉक काफ़ी देर से कनेक्ट होके एक तरह से कंसोलिडेट करके चलना शुरू हुआ है।
तो मेरे मुताबिक आईटीसी आप बहुत आराम से ले सकते हैं, बिना फियर ले सकते हैं, लिमिटेड डाउनसाइड रिस्क है और अपसाइड पोटेंशियल मेरे मुताबिक जैसे 2023 से 2022-23 में डबल हुआ था स्टॉक, ये कोई बहुत ज़्यादा सरप्राइज नहीं होगा कि यहाँ से अगले डेढ़ दो साल में दोबारा डबल हो जाए इन लेवल से भी। तो मेरे मुताबिक अपसाइड बहुत अच्छा है और डाउनसाइड प्रोटेक्टेड है। तो this is the best one stock large cap जो कि हर कोई भी इन्वेस्टर अभी इस लेवल पे भी ले सकता है।
ठीक है, रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी बेहतर है। आईटीसी पे आप बैटिंग कर रहे हैं, इससे पहले भसीन साहब भी एचयूएल बता के गए हैं, तो दोनों डिफेंसिव दोनों ही <clears throat> कॉल्स आपके पास आ गई होंगी, आईटीसी एंड एचयूएल। आगे बढ़ते हैं, एक दो शेयर जरा और चेक करवा लेते हैं। मैं जरा ब्रेकआउट शेयर्स भी पता कर लेता हूँ, नौ बज चुकी है। और रतेश सही, आपने आज यूनाइटेड स्पिरिट्स, यूनाइटेड ब्रूअरीज की बात की, मैंने ना तुरंत तिलक नगर इंडस्ट्रीज के भी चार्ट देखे, मेरे को तो वहाँ पे भी ब्रेकआउट लग रहा है। आई होप आपने भी देखा होगा। एक बार जरा तिलक नगर इंडस्ट्रीज पे आपकी कॉल क्या है सर?
तिलक नगर इंडस्ट्री में देखेंगे तो डिम्पी जी इसमें भी काफी एक मोमेंटम सही आता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें भी जो मोमेंटम अब बनेगा, ये अपने 200 मूविंग एवरेज के ऊपर निकलना जरूर चालू हो गया है। तो इसमें हमको वॉल्यूम एक्टिविटी भी दिखाई दी थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें भी एक मोमेंटम आएगा। इसमें भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में बैठता है। यहाँ पे दो सौ दस रुपए का एक स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए। वो छोटा सा ऊपर मुझे टारगेट दिखाई देते हैं, मुझे 250 से लेके दो सौ अस्सी रुपए तक के दिखाई देते हैं।
ठीक है संतोष सर, आपने आज फेडरल बैंक दिया अपनी कॉल के अंदर, एक और बैंक आपसे पता करना चाहता हूँ, आईडीएफसी फर्स्ट, इस पे भी आपका कॉन्फिडेंस हाई है, ये भी आपने देखा ही होगा पक्का।
यस, uh, पहले मैंने इसी को स्कैन किया था और क्योंकि लास्ट वीक इसमें एक अपग्रेड भी आया था, एक चैनल फॉर्मेशन का ब्रेकआउट भी आया। हालाँकि इमीडिएटली 86 इस पे 200 दिन का मूविंग एवरेज है, इसलिए मैं थोड़ा सा वेट करना चाहूँगा। जैसे ही 86 क्रॉस करेगा इसमें एक बड़ी तेजी की तैयारी है। स्टॉक का स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा है। 86 पे एक माइनर हर्डल है, वो क्रॉस करते से ही हमको शायद 92 100 रुपीज तक की अपसाइड देखने को मिल सकती है। नीचे अब 81 82 का जो एरिया है बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस की तरह काम करेगा।
ठीक है, एक शेयर मैं जरा और पता करता हूँ, रेडिको खैतान, एक बार जरा ये शेयर पता करता हूँ अक्षय पी भागवत से। अक्षय जी जरा रेडिको खैतान भी चेक करेंगे, एक्चुअली पूरा सेगमेंट ही गर्म है, तिलक नगर, यूबीएल, यूएसएल, अब रेडिको खैतान भी मैंने देखा, मेरे को वो भी ठीक लगा, मेरे को तो लग रहा है ये शेयर भी चल जाएगा।
जी, रेडिको खेतान भी अब देखें तो एक शॉर्ट टर्म कंसोलिडेशन जोन में है। 1600 का एक बेस तो बन चुका है, पर अभी एक रेजिस्टेंस पार करने की देरी है। रेजिस्टेंस का लेवल है 1750। तो अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिहाज से बाय कर रहे हैं तो पहला टारगेट आपका 1750 रहेगा, जहां पे मुझे देखना है कि एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट हो पाता है कि नहीं। लॉन्गर टर्म चार्ट स्ट्रक्चर बोल रहा है कि ब्रेकआउट हो जाएगा और ऊपर में 1900 तक ये स्टॉक चला जाएगा। तो पोजिशनली आपको होल्ड करना है, एक्यूमुलेट करना है। आपके पास शेयर हो तो 1600 के नीचे स्टॉप लगा के होल्ड करना है। तो पॉजिटिव व्यू है, ट्रेडिंग टारगेट 1750 फर्स्ट टारगेट, बाकी पोजिशनल 1900 टच कर जाएगा डेढ़ से दो महीने की अवधि में।
ठीक है, तो यहाँ पे राडिको खेतान, यहाँ पे आपको राय दी गई है। पर एक और काउंटर जो कि ब्रोकरेज के रडार पे है वो है एंटेरो हेल्थ केयर। हाल फिलहाल की लिस्टिंग है, जेफरीज ने कवरेज इनिशिएट किया है, 1510 के टारगेट्स हैं। संतोष, आपसे एक बार समझना चाहेंगे, देखिए हाल फिलहाल की लिस्टिंग बहुत ज़्यादा डेटा पॉइंट्स नहीं होंगे, पर जिस तरीके से लिस्टिंग के बाद हमने इसमें गिरावट देखी, क्या चार्ट्स पे कुछ बॉटमिंग आउट के संकेत दिख रहे हैं या फिर ओवरसोल्ड टेरिटरी में कुछ इंडिकेटर्स हैं जहां पे आपको लगता है कि अब ये एक बड़ी तेजी के लिए तैयार है?
हाँ, ये सृष्टि डेटा लिमिटेड है, लेकिन एक चीज क्लियर नजर आ रही है कि 13 मार्च पे एक ब्लॉक डील आई थी। 13 मार्च के बाद इसने एक पूरा बेस फॉर्मेशन बनाया है, कहीं ना कहीं एक्युमुलेशन नजर आ रहा है। पिछले एक महीने से स्टॉक में नौ सौ रुपए, नौ सौ नब्बे से हजार रुपए के आसपास बाइंग देखने को मिल रही है। मुझे लगता है कि ये बेस बन चुका है 990 से 1000 के बीच में। अब स्टॉक चलने के लिए तैयार है। यहाँ से बाउंस बैक आता है तो पहला टारगेट मुझे जो नजर आ रहा है वो रहेगा 1120 का। 1120 के ऊपर निकलता है तो जो इसने लिस्टिंग के दिन हाई लगाया था करीबन 1260 के आसपास का, वो फिर से देखने को मिल सकता है। तो रिस्क रिवॉर्ड काफी फेवरेबल है। आप 980 का पोजिशनल बेसिस पे स्टॉप लॉस लगाइए, हो सकता है जो टारगेट है 1500 रुपए की वो आपको शायद देखने को भी मिल जाए।
ठीक है, तो यहाँ पे आप रखिए नज़र। देखिए शायद 5% की तेज़ी के साथ खुलने की तैयारी कर रहा है, पर आप आ, सोने पर नजर डालिए। बॉटम ऑफ द स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि एमसीएक्स पर सोने ने फिर बनाया है नया रिकॉर्ड। हमने देखा था पिछले दो दिनों से ज़बरदस्त तेज़ी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों पे भी ग्लोबल मार्केट्स में हमने देखी सोने पर आती हुई। 72,500 के स्तर जो हैं सोने पे फिलहाल आते हुए दिख रहे हैं, तो एक नया रिकॉर्ड सोने ने बनाया है। पर फिर से इक्विटी मार्केट्स का रुख करेंगे और आशीष जी आपसे एक बार पीवीआर पे राय जानना चाहेंगे, क्योंकि क्योंकि आप कंज्यूमर स्पेस की बात कर रहे थे, प्योर प्ले तो नहीं है पर आज सीएलएसए की पॉजिटिव रिपोर्ट आई है। आ, उन्होंने 65% की अपसाइड के साथ टारगेट्स दिए हैं 2280 के। क्लियरली जितना भी हमने चेंज देखा ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की तरफ जो रुझान था, इस पूरी स्पेस में आ, लोगों का मल्टीप्लेक्स में जाकर मूवीज़ देखना बंद नहीं हुआ और सीएलएसए को भी ये थीम पसंद आ रही है। आ, आपकी कोई टिप्पणी पीवीआर आइनॉक्स पे?
देखो, मेरे मुताबिक बहुत अच्छा शेयर है लेके रखने का। दो कारण, एक तो ठीक बताया कि कंज्यूमर बूम आ रहा है और जो सिनेमा हॉल है वो एक अलग चीज है ओटीटी से, क्योंकि एक तरह से वो आउटिंग है, फैमिली आउटिंग है।
जो कि जिस तरह से अर्बनाइजेशन बढ़ती है, जिस तरह से you know middle class की एस्पिरेशंस बढ़ती हैं, ये चीज़ें आगे चल के बढ़ेंगी बढ़ेंगी, क्योंकि ये एक तरह से आप कह सकते हो लाइफस्टाइल ट्रेंड है कि आप हर वीकेंड पे या इवनिंग्स में आप आउटिंग पसंद करते हो, तो उतना जैसे जैसे डिस्पोजेबल इनकम बढ़ेंगी, एस्पिरेशंस बढ़ेंगी, ये चीज़ बढ़नी बढ़नी है। और ओटीटी से अलावा इसकी अलग ग्रोथ है, तो आप ओटीटी के कारण ये नहीं कह सकते कि इसमें ग्रोथ नहीं आएगी। नंबर टू, ये पूरी इंडस्ट्री का आप देखें तो बहुत अच्छा कंसोलिडेशन हुआ है और पीवीआर आइनॉक्स का जो मर्जर हुआ है उसके बाद PVR INOX is a very clear market leader. तो उस तरह से आपका उस तरह से इनके मार्जिन्स में भी प्रोटेक्शन रहेगी, क्योंकि कंपटीशन जो है वो बहुत डिस्टेंट है अब, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनको तंग नहीं करने वाला, इनके मार्जिन्स प्रोटेक्टेड रहेंगे, ग्रोथ प्रोटेक्टेड रहेगी और जैसे जो इंडस्ट्री का ग्रोथ है उसका पूरा पूरा बेनिफिट इनको मिलेगा। अगर आप पीवीआर आइनॉक्स की बात करें तो मेरे मुताबिक मैं मानता हूं कि ये यहाँ से काफ़ी कंसोलिडेट कर चुका है और अच्छा परफॉर्म करेगा। Again a very safe stock और लंबी अवधि में आपको काफ़ी मल्टीप्लाई करके देगा। और इसके अंदर ना सिर्फ आप सिनेमा टिकट्स की आप कर रहे हैं, आप एक तरह से आप वो जो उनके साथ एफ एन बी का जो एक पार्ट है उसमें भी आप देखें तो बहुत अच्छा ग्रोथ है और बहुत अच्छे मार्जिन्स हैं। जो जो स्पेंडिंग आप करते हो हॉल में जाके वो आप नॉर्मली कभी भी नहीं करोगे, बट आप एक तरह से वो मूड की कह लो या जैसे भी है उस तरह से होता है। और ये आउटिंग्स और ये स्पेंडिंग आगे बढ़नी बढ़नी है और उसका PVR being a clear market leader उसको फायदा मिलना ही मिलना है। तो मेरे मुताबिक तो ये बहुत अच्छा स्टॉक है, इसको लंबी अवधि के लिए रखते हो तो यहाँ से आपका एक अच्छा आउट परफॉर्म करेगा और अच्छा क्रिएट करेगा।
पीवीआर आइनॉक्स यहाँ पे भी ये थीम पसंद आ रही है आशीष जी को, आज सीएलएसए का भी भरोसा है। पर चलिए अब नौ बज चुके हैं और वक्त चला है जानने का नौ बजे के नवरत्न शेयर्स, और इसके लिए हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं। शरद बताइए कहाँ पे रहेगी आज नज़र?
आज नजर रहेगी Q4 अपडेट्स पे। आशियाना हाउसिंग के जो Q4 है और इम्पोर्टेंटली बुकिंग्स में भी जो है एक अच्छी मूवमेंट देखने मिली है।
ओके शरद, हम आपके पास फिर से आएंगे।
मेट्रोपोलिस
um, कई सारे काउंटर्स हैं जहां पे Q4 अपडेट्स आए हैं, साथ ही साथ कई सारे काउंटर्स हैं जहां पे खबरों के दम पे एक्शन देखने को मिल रहा है। शरद जिक्र कर रहे थे आशियाना हाउसिंग का, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बिजनेस अपडेट्स हैं, साथ ही डायग्नोस्टिक कंपनीज पे भी फोकस रहेगी आ, क्योंकि मेट्रोपोलिस के काफ़ी दमदार बिजनेस अपडेट्स हैं, उन सभी के बारे में आ, चर्चा ज़रूर करेंगे। आ, हमने कई सारे एक्सपर्ट से भी हमने राय ली, पर शरद चलिए फिर से आपसे ही समझेंगे, बताइए कौन से stocks हैं जहां पे लिस्ट में उनके नाम अभी भी बाकी है।
जी बिल्कुल, चौथे तिमाही के जो ऑपरेशनल अपडेट्स आए हैं वहाँ पे स्ट्रेंथ देखने मिला है। वही आशियाना हाउसिंग का जो वैल्यू ऑफ सेल्स हुआ है वो लगभग डबल हो चुका है। दूसरा स्टॉक रहने वाला है मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर, जहाँ पे जो कोर बिजनेस है यहाँ पे उनकी रेवेन्यू लगभग 15% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ी है। स्पेशली बी टू सेगमेंट पे जो है यहाँ पे एक अच्छी परफॉर्मेंस देखने मिली और सपोर्ट आया है। और लास्टली कंपनी जो है अब कर्ज मुक्त हो गई है मार्च क्वार्टर से, तो ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। भारती एयरटेल, उनकी जो आर्म है भारती हेक्साकॉम, उसकी आज लिस्टिंग है। एक्सपेक्टेड है कि इसकी लिस्टिंग लगभग 10 से लेकर 15% तक के प्रीमियम में हो सकती है और आईपीओ प्राइस पाँच सौ सत्तर रुपये का है। टोटल सब्सक्रिप्शन 30 गुना हुआ था। हमारा चौथा स्टॉक vodafone idea रहेगा। बोर्ड की अप्रूवल आ गई है आपकी फर्दर एफपीओ जो होती है, further public offering equity shares की, ये लगभग 18,000 करोड़ तक का ये अमाउंट है और ये जो शुरू होने वाला है एफपीओ ऑफरिंग वो 18 अप्रैल से शुरू होगा, 22 अप्रैल तक रहेगा। हमारा पांचवा स्टॉक टीसीएस रहेगा। आज उनके चौथी तिमाही के नतीजे हैं। एबिट मार्जिन का एक्सपेक्टेशन है कि 20 बेसिस पॉइंट सीक्वेंशियली बढ़े और वही जो सीसी ग्रोथ होती है वो लगभग 1.2% रहेगा। रेवेन्यू जो है एक्सपेक्टेड है कि बीएसएनएल के सेगमेंट और बीएफएसआई सेगमेंट जो है एक अच्छी तरह से कंट्रीब्यूट करने वाले हैं। हमारा छठवां स्टॉक रहेगा महाराष्ट्र सीमलेस। ऑलमोस्ट 700 करोड़ का बड़ा ऑर्डर जो है ओएनजीसी से आया है आपका सीमलेस पाइप्स को लेके। और एक स्मॉल कैप कंपनी है निब्बे, जिसका 1900 करोड़ का मार्केट कैप है। यहाँ पे कंपनी को लगभग 400 करोड़ का एक बड़ा ऑर्डर देखने मिला है और डिफेंस सिस्टम्स को लेके, तो यहाँ पे भी स्टॉक में तेज़ी आज देखने मिल सकती है। हमारा आठवां स्टॉक वो है बिग बोल्ड ब्रोकरेज। यहाँ पे एंटेरो हेल्थ केयर फोकस में रहने वाला है। जेफरी ने इनिशिएट किया है बाई के साथ, टारगेट प्राइस है पंद्रह सौ दस रुपये, यानी कि करंट लेवल से 50% का अपसाइड देखने मिल सकता है। अगले दो साल में जो एक्सपेक्टेड है कि लगभग 20% का ऑर्गेनिक रेवेन्यू ग्रोथ होगा और 44% का ओवरऑल रेवेन्यू ग्रोथ देखने मिल सकता है। इंडस्ट्री कंसोलिडेशन और इकोनॉमी स्केल के कारण पॉजिटिव नजरिया ब्रोकिंग हाउस। हमारा आखिरी स्टॉक आईआरबी इंफ्रा, हमारा खबर का सेगमेंट है। आईआरबी इंफ्रा जो है यहाँ पे बज़ है कि उनको जो क्लेम्स है आर्बिट्रेशन केसेस को लेके वो कंपनी को मिल सकती है और एक टाइप से ये पॉजिटिव ही है और अगले एक से लेके दो महीने में ये अनाउंसमेंट आ सकता है। हाल ही में उन्होंने सत्रह सौ करोड़ का क्लेम जो है एनएचएआई जरिए जो है उनको अवार्ड ऑलरेडी मिल चुका है। तो ऑफकोर्स एक टाइप से जब इंफ्रा प्लेयर्स को या आर्बिट्रेशन अवार्ड्स या क्लेम्स मिलती है रेगुलेटरी अथॉरिटी से, तो उनके जो है पीएल अकाउंट में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने मिलता है।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया शरद ये पूरी लिस्ट सामने रखने के लिए। तो आईआरबी इंफ्रा खबर के दम पे यहाँ पे भी दिखेगा एक्शन। पर चलिए अब आ, कुछ ही समय रह गए हैं मार्केट्स खुलने में और मार्केट्स थोड़े सेटल होते हुए भी नजर आए हैं। डिम्पी, जैसा कि हम देख रहे थे कि गिफ्ट Nifty तो करीब 130 अंकों की गिरावट के साथ शुरुआत के संकेत दे रहा था, पर Nifty 50 ओपनिंग में उतने गिरावट तो नहीं दिखा रहा है फिलहाल। पर क्या कुछ लेवल्स हैं जिनको वॉच आउट करना चाहिए और क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए इस गैप डाउन में?
देखिए, हमने सुबह भी आपके सामने बात रखी थी कि जो 148 पॉइंट है ना, हमको तो लगता नहीं कि 148 पॉइंट आएंगे। मैं चाहता था कि 148 पॉइंट आ जाए, लेकिन वो आए नहीं। तो आपको क्या होगा, एक पुल बैक मिल जाता है 148 पॉइंट का। पहला टिक आता वो बॉटम बन जाता आपका आज का, और उसका आप पुल बैक देख लेते पचास साठ से साठ पॉइंट का। आप फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट वाला गेम हो जाता, जो जितनी जल्दी प्लस करता उतना ज़्यादा पैसा बना लेता। लेकिन अपॉर्चुनिटी लॉस्ट कैसे होता है कि आपको 76 पॉइंट की गैप के साथ खोला, तो अब आपके पास 50 से 60 पॉइंट और नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी बनती है। ये लेवल्स क्या इंपॉर्टेंट है? लेवल्स है 550 650 वाली रेंज, टिपिकली एफ उसी रेंज में अंदर आए हैं और वही आपका बेस प्राइस है। आपका जो लेवल ओपनिंग का हो रहा है वो है बाईस हज़ार छः सौ पचास के जस्ट ऊपर। तो अभी भी आपके पास 100 पॉइंट है और नीचे जाने के लिए वहाँ पे सपोर्ट है। वो 100 पॉइंट कौन से हैं? बाईस हज़ार पाँच सौ पचास, छः सौ पचास वाले। तो आप एंटर वही करना। आप बोलोगे नहीं तो 76 पॉइंट पे एंटर करना चाहते हैं, हमको तो बहुत एग्रेसिव लग रहा है मार्केट, तो फिर आप मेरी एक बात मान लेना, आप दो लॉट में से एक लॉट ही करना, चार में से एक लॉट करना, तीन लॉट में से भी एक लॉट ही करना, तो एक लॉट अभी भले डाल देना। एग्जाम्पल बता रहा हूँ, सबकी कैलकुलेशंस अलग अलग हैं। तो आपको हो सकता है थोड़ा सा और नीचे मिल जाए, और नीचे मिलने से सिर्फ एक ही चीज़ बेहतर होगी, वह है रिस्क रिवॉर्ड। आपको डर कम लगेगा मार्केट के अंदर और पुल बैक का भरपूर फायदा उठाओगे, बस और कुछ नहीं। दोनों ही कंडीशन में हमारा टारगेट है बाईस हज़ार आठ सौ का। ये एक बार अचीव हो जाए, वापस से क्लोजिंग हम इसको इसके ऊपर ले आएँ तो फिर तेईस हज़ार के लेवल्स को भी खोलेंगे। आते हैं bank Nifty पर। Bank Nifty में भी देखेंगे अड़तालीस हज़ार छः सौ सत्तर पे ओपन कर रहा है, ये तीन सौ पॉइंट की गिरावट के साथ है। हमारा अपना मानना था, जो हमने कैलकुलेशन बताई थी कि करीब साढ़े तीन सौ से चार सौ पॉइंट हमको गिरावट मिलनी चाहिए, थोड़ा कम है उससे। तो मैं ये मान के चलता हूँ अड़तालीस हज़ार पाँच सौ bank Nifty नहीं तोड़ेगा। हो सकता है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अगर नहीं तोड़ता तो एक बाइंग ऑन अपॉर्चुनिटी का बढ़िया ट्रेड बनता है। आपको छोटा सा एक स्टॉप लॉस लगाना है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का और थोड़ा सा एक के लिए फ़ायदा भी ले लेना है bank Nifty का। ध्यान रखा जाए, मैं संतोष सर की बात को एग्री करता हूँ और मैं वेटेज भी दूंगा कि पहले दस पंद्रह मिनट ज़रूर चेक कर लेना। अक्षय भागवत ने भी आपसे यही बात बोली है, मैं भी यही बात बोलूँगा आपसे कि पहले पाँच सात मिनट थोड़ा सा चेक कर लेना, ये ड्रैग कितना करता है, इसको कर तो कर तो जाने दो, एक बार देख तो ले कितना ड्रैग मारता है ये। लेकिन चांसेस नहीं है कि अड़तालीस हज़ार पाँच सौ को या चांसेस नहीं है कि बाईस हज़ार पाँच सौ को ये ब्रेक करेगा, तो दोनों के जितना पास आप खरीदोगे उतना बेहतर हो जाएगा। ये मोटा मोटी एनालिसिस है। तीन मिनट रह गए मार्केट के ओपन होने में। एक काम करते हैं, जरा फटाफट से एक दो शेयर मैं और पता कर लेता हूँ, आज बता भी देता हूँ कि कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे ट्रेड बनते हुए दिखे हैं। जरा स्क्रीन पे लेके आइए पहले टॉप फिफ्टी वाले काउंटर्स जहाँ पे स्ट्रेंथ है। हिंडाल्को बढ़िया खुल रहा है, टाटा स्टील बढ़िया खुल रहा है, हीरो मोटोकॉर्प बढ़िया खुल रहा है, एम एंड एम बढ़िया खुल रहा है। सर खुलते टाटा स्टील प्लस करें। संतोष सर जरा जल्दी से बताना।
हाँ यस, मेरा भी मार्केट बुलिश है, तो कोई भी इस कमजोरी में या फ्लैट ओपनिंग भी हो रही है तो एक बाइंग के मौके ढूंढ सकते हैं। ऊपर में रहेगा 175।
ठीक है, मैं कुछ एक और शेयर भी चेक कराता हूँ। ये महाराष्ट्र सीमलेस को ऑर्डर मिला है, छः परसेंट ऊपर खुल रहा है। रत्नेश जी जरा चेक करना, महाराष्ट्र सीमलेस लिखना, एम ए एच लिखोगे आ जाएगा अपने आप ही, महाराष्ट्र सीमलेस।
और महाराष्ट्र सिमलेस देखेंगे काफी कंटिन्यूशन में इसमें आउट परफॉर्म करा इंडाइसेस को और इसमें कंटिन्यू हाई फॉर्मेशन बन रहा है। अभी रिसेंट में हमको करेक्शन देखने को मिला था, पर वापस ऐसा लगता है कहीं ना कहीं बेस बना रहा है, तो काफी अच्छा स्टॉक है ये। कंपनी भी काफी अच्छा काम करती है, तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे आठ सौ सत्तर रुपये का स्टॉप लॉस लगा पोजिशनल ट्रेड लिया जा सकता है। ऊपर में जो पहला टारगेट बनेगा वो एक हजार बीस का, फिर वापस से अपने ऑल टाइम हाई एक हजार अस्सी तक जा सकता है।
ठीक है, पतंजलि आज खुल रहा है डेढ़ से पौने दो परसेंट नीचे। आपको खबरें पता ही है, सोशल मीडिया के जरिए तो आप देख ही पा रहे होगे सारी चीज़ें। एक बार अक्षय पी भागवत जरा मेरे को देख के बताना पतंजलि में और कितनी गिरावट आ सकती है। पतंजलि फूड्स के नाम से है ये, 200 दिनों के एवरेज के नीचे आ गया बाय द वे.
वीक है, टेम्पररी सपोर्ट बेस है आपका 1300, जहां पे शायद डे ट्रेडिंग के लिए होल्ड कर जाए। तो डे ट्रेडिंग में जिनको पार्टिसिपेट करना है 1300 एक सपोर्ट बेस है। बाकी ओवरऑल जिस तरीका का सेटअप है मैं मान के चल रहा हूँ 1200 तक पोजिशनली आपको दिख जाएगा। तो पोजिशनल ट्रेड आपको नहीं बनाना है, डे ट्रेडिंग के लिए आपको कहीं पे एक 10-15 रुपए के लिए बाय करना है तो वो रहेगा सपोर्ट 1300 का।
ठीक है, वो सपोर्ट 1300 का रह सकता है। एक दो शेयर मैं और पता करता हूँ। सुला वाइन यार्ड है, डेढ़ परसेंट ऊपर खुल रहा है। रत्नेश जी आप ही जरा चेक कीजिए, आप लिकर वाले सारे stocks आज आपने चलवा दिए अपने यूबीएल यूएसएल से। सुला वाइन यार्ड्स डेढ़ परसेंट ऊपर।
ये सब डिम्पी जी सर आप ही के लिए चल रहा है क्योंकि फ्राइडे है तो आपका विशेष लगाव रहेगा इनसे, इसलिए चल रहा है ये। हालांकि सोलह पाँच सौ पिछहत्तर रुपये के ऊपर काफी इसमें <laughs> तेजी देखने को मिल सकती है मेरे हिसाब से, तो पाँच सौ पिछहत्तर रुपये के ऊपर में यहाँ पे एक बाय बन सकता है जो कि इसको रुपये तक लेके जाएगा, फिर स्टॉप लॉस लगाएंगे हम पाँच सौ साठ रुपये का।
ठीक है, अब सिर्फ 20 सेकंड रह गए मार्केट ओपन होने में। लेवल्स मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर किए हुए हैं। बाईस हज़ार पाँच सौ पचास, पाँच सौ का एक अहम सपोर्ट है। bank Nifty पे अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का अहम सपोर्ट है। इस गिरावट को थोड़ा बहुत आपके खरीदारी के लिए कर सकते हैं इस्तेमाल। छिहत्तर ही पॉइंट कमज़ोर खुला है। हमने तो कह भी रहे थे कि भगवान डेढ़ सौ पॉइंट नीचे ले आओ तो हमारा काम बन जाता, खुलते प्लस कर लेते, लेकिन अब हमको भी वेट करना पड़ेगा, देखेंगे क्या होता है मार्केट के अंदर। एडवांस डिक्लाइन बुरा नहीं है, सात सौ आठ सौ शेयरों का है। कांटे की टक्कर के साथ आज मार्केट ओपन हुआ है। ये बयासी पॉइंट का नुकसान इस समय आपको स्क्रीन पर दिख रहा है और nifty bank में करीब 208 पॉइंट का नुकसान है। bank Nifty तो थोड़ा कम ही खुला है, तीन सौ सवा तीन सौ तो दिखा ही रहा था, सौ पॉइंट एक झटके में और ऊपर आ गया ये। ठीक है, देखते हैं, अभी मेरे को कोई जल्दबाजी नहीं है, मैं थोड़ा और वेट करूंगा। मेरे पास अड़तालीस हज़ार पाँच सौ।
का एक स्टॉप लॉस है bank Nifty का और बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का एक स्टॉप लॉस है Nifty का। मेरी मर्जी है मैं इस्तेमाल करूँ ना करूँ, आपकी भी मर्जी आप इस्तेमाल करें ना करें, लेकिन मार्केट उतना बुरा नहीं। इसमें एक लाइन में आपको एक क्लियर कर देना चाहता हूँ। 800-900 शेयर एडवांस डिक्लाइन के अंदर आपको दिख रहे होंगे, तो कांटे की टक्कर, ये पोजीशन बनाने की टक्कर है एक्चुअली में, ये थोड़ा भी समय लेगी। ये अगर एक तरफा होता ना तो फिर होता, ड्रैग करते जाते हैं तो पुल बैक स्मार्ट आता। ये अभी थोड़ा जो कांटे का टक्कर चल रहा है ना, व्यू पॉइंट अभी भी मत लेना, अगले 20-25 मिनट में व्यू पॉइंट बदल जाएगा आपका, देखना जरूर आप। ठीक जी, कुणाल परार भी इस बीच हमारे साथ जुड़ गए, उनसे हम करेंगे बातचीत। कुणाल जी जरा आप भी मार्केट देखिएगा, मैं भी आपके सामने रखूंगा। स्मॉल कैप और मिड कैप का इंडेक्सेस देखिए, आपको मिड स्मॉल कैप का इंडेक्स तो बकायदा हरे निशान में आ गया, जबकि मेजर इंडाइसेस अभी भी लाल निशान में है। अब जरा मिड कैप का इंडेक्सेस भी दिखा दीजिएगा, उसमें भी गिरावट ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर स्मॉल कैप हरे निशान में आया है तो। एक और पॉइंट भी आपको मैं नोटिस कराता हूँ, पहले बढ़ने वाले शेयर जरा एक बार दिखा देता हूँ, वो मिस ना हो जाए फिर मेरे से। उसमें हिंडाल्को दिखाइए जरा स्क्रीन पर, टाटा स्टील दिखाइए, एम एंड एम दिखाइए, हीरो मोटोकॉर्प दिखाइए। इन शेयर्स की आज शुरुआत बढ़िया हुई है। इनमें से जो मैंने आपको शेयर्स बताए हैं ना, इसमें से कोई भी शेयर ऐसा नहीं जिसने अपने साल का हाई टेस्ट किया आज। तो बढ़ने वाले शेयरों में और साल के हाई टेस्ट करने वाले शेयरों में फ़र्क है। ये सब हाई लगा चुके होंगे, आज कोई अभी तक तो नहीं लगाया। दूसरा, लूजिंग stocks में आज H D F C bank आपको स्क्रीन पर स्टार्टिंग में दिख जाएगा, जरा दिखाना है H D F C bank भी दिखाइएगा जरा, अडानी एंटरप्राइजेस भी, कोटक भी, एक्सेस भी, और ये, ये सभी share, in fact including Bajaj Autos भी, तो ये सभी के सभी शेयर्स अभी थोड़ा कमज़ोर हैं। जब मैं स्क्रीन को डिवाइड करके देख रहा हूँ कि मेरे को बढ़ने और गिरने वाले शेयर्स में कैसा दिख रहा है, तो मेरे को एक चीज़ नोटिस हो रही है कि जो सेक्टोरियल चर्निंग के बेनिफिट थे आई मेटल वाली कंपनीज, सिर्फ वही स्क्रीन पर हावी हैं और थोड़ा बहुत मेटल्स के अंदर या कंजम्पशन के अंदर दम है। अदरवाइज मेरे को कोई भी स्क्रीन के अंदर कोई पावरफुल सेगमेंट नहीं दिख रहा अभी भी कि जिससे मैं बोलूँ कि हाँ इस सेगमेंट में आज आंख बंद करके ट्रेड लोगे तो हो भी जाएगा, ऐसा अभी तक तो कुछ नहीं दिख रहा। ठीक जी, अब आ जाते हैं कुछ और छोटे शेयर्स के अंदर। मैं हंड्रेड वाली लिस्ट लेके आता हूँ आपके सामने, वहाँ पे जरा चेक कर लेते हैं। बी एल दिखाइए दो परसेंट ऊपर है, NTPC एक परसेंट, वेदांता एक परसेंट, हिंडाल्को वही आपका एक परसेंट। कुल मिला के वही मेटल्स, वही जो पुराने चार पांच शेयर्स हैं वो चल रहे हैं। सन फार्मा नीचे आ गया ढाई परसेंट, आर ई सी मारुति के अंदर आज गिरावट, डॉक्टर रेड्डीज के अंदर गिरावट है। bel जो आज चला है उसने अपने साल का हाई टेस्ट किया है। इंडिगो फ्लैट है लेकिन उसने अपने साल का हाई टेस्ट ओपनिंग में खुलते ही कर दिया है। ये कुछ एक शेयर्स थे जो आपकी स्क्रीन पर। आप देखो बाजार थोड़ा ठंडा हो गया, आप देख रहे हो स्क्रीन पर, आपको मैं नोटिस करवा रहा हूँ 132 पॉइंट के गिरावट सिर्फ bank Nifty पे है। तो bank Nifty ने आज जो ओपन किया है ना, उस लेवल्स को ब्रेक नहीं कर रहा। मैं बता देता हूँ bank Nifty का ओपन का प्राइस क्या है। ओपन है 671 और लो लगा है 670 का, तो bottom is equal to low हो गया आज। तो आज का ओपनिंग प्राइस और आज का बॉटम वो एक ही जगह पे बना हुआ है। अब जब तक 670 नहीं जाता bank Nifty नहीं जाएगा नीचे। ठीक, Nifty का भी मैं आपको बता देता हूँ। Nifty का आज का ओपन प्राइस है 677 लो लगाया छह सौ सत्तावन का, तो साढ़े छः सौ, जो मैंने सुबह भी आपको रेंज बताई थी कि एफ I इसी जगह पर आए हैं, साढ़े पाँच सौ साढ़े छः सौ, वो बॉटम बना हुआ बेस है। ये आप स्क्रीन देख पा रहे हो, सिर्फ एक लेयर ऊपर की हरी है और सारी लेयर नीचे की आप लाल निशान में देख पा रहे हो, तो पलड़ा हल्का सा झुका हुआ है। देखते हैं क्या करेंगे। मेरे पास अभी कोई ट्रेड ना देने के लिए ना बताने के लिए, ना मैं खुद देखूंगा इसको कुछ, अभी तो मैं सिर्फ शांति से बैठा हूं, देखते हैं क्या होगा। ठीक जी, तो ये मोटा मोटी ओपनिंग का एनालिसिस हमने आपके सामने भी कर दिया है। अब सृष्टि आपको बता रही है छोटे मझोले शेयर्स, फिर हम ओपनिंग के ट्रेड लेना शुरू कर देंगे।
ठीक है, आ, इस बीच आ, सबसे पहले एक बार वोडाफोन की बात कर लेते हैं। एफपीओ का फ्लोर प्राइस दस रुपये प्रति शेयर पे तय हुआ है, जिसके चलते अभी हम थोड़ी सी गिरावट ज़रूर देख रहे हैं इस काउंटर में। पर अब मिड और स्मॉल कैप इंडेक्स की बात करें तो वहाँ पे तस्वीर बहुत ज़्यादा बुरी नहीं है, क्योंकि स्मॉल कैप इंडेक्स फिलहाल तो हरे निशान में ही है, पर कई सारे काउंटर्स हैं जिन पे एक्शन देखने को मिल रहा है। स्पार्क आज फिर से यहाँ पे पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा है और वो लोअर सर्किट अब लगते ही जाएगा, क्योंकि कंपनी एक बहुत ही अहम ड्रग पे रिसर्च कर रही थी और अब उस रिसर्च को कंपनी ने खारिज कर दिया है। हमने लास्ट सत्र में भी लोअर सर्किट देखा था और अब भी लोअर सर्किट है, तो शायद अब वो लोअर सर्किट की श्रृंखला चलती रहेगी। इसके अलावा डायग्नोस्टिक कंपनीज पे फोकस करिए, क्योंकि हमने आपको बताया था कि मेट्रोपोलिस के क्या कुछ दमदार बिजनेस अपडेट्स आए हैं। वहां पे तो छह परसेंट की तेजी है ही। डॉक्टर लाल पैथ लैब, यहाँ पे हम आपसे अक्षय पी भागवत ने भी इस पे आपको राय दी थी, यहाँ पे भी लगभग दो से तीन परसेंट की तेजी डॉक्टर लाल में हम देख रहे हैं। थायरोकेयर में भी थोड़ा सा एक्शन जरूर है। आ, इसके अलावा ग्लैंड फार्मा, यहाँ पे करीब दो परसेंट की कमजोरी है। फार्मा स्पेस की बात करें तो लॉरस लैब, यहाँ पे ब्रोकरेज की इनिशिएशन से गोल्डमैन सैक्स ने सेल की रेटिंग दी है, ढाई सौ के टारगेट्स, यहाँ माफ कीजिएगा साढ़े तीन सौ के टारगेट्स, यहाँ पे लगभग तीन परसेंट की कमजोरी है। और कुछ एक गैस काउंटर्स भी आज फिर से रीबाउंड कर रहे हैं निचले स्तरों की साइड। आईजीएल और एमजीएल में काफी गिरावट हम देख पा रहे हैं। इसके अलावा कुछ देखें तो वोल्टास में आज थोड़ी सी गिरावट जरूर है, खुलते ही यहाँ पे एक परसेंट की कमजोरी, पर वो कमजोरी मार्केट के साथ है। महाराष्ट्र सीमलेस, यहाँ पे खबर के दम पे छह परसेंट की तेजी है। हिंदुस्तान कॉपर ये रुकने का नाम नहीं ले रहा है, यहाँ पे भी मेटल्स के साथ साढ़े पाँच चार परसेंट का उछाल हम देख रहे हैं। और दमदार बिजनेस अपडेट से फीनिक्स मिल्स में भी लगभग तीन परसेंट की तेजी है। जमुना ऑटो लगभग एक सौ दस रुपए के स्तरों से ब्रेकआउट हाईलाइट करते हुए आज एक सौ चालीस के स्तरों पे बैठा हुआ है, यहाँ पे लगभग तीन परसेंट की तेजी है। और Aster DM health care, health care space में हमने देखा था अपोलो हॉस्पिटल्स में भी अच्छा एक्शन था, आज एस्टर डीएम की बारी है, लगता है यहाँ पे ढाई परसेंट की तेजी है। तो मिले जुला देख पा रहे हैं हम कारोबार इंडेक्स के लेवल पे, पर अगर हम कुछ एक काउंटर्स की बात करें तो वहां पे रौनक अभी भी जारी है। अभिषेक।
हम्म, ठीक है, <clears throat> तो बाजार का ये पूरा का पूरा अपडेट।
पचास अंक नीचे ही रह गया है इस वक्त Nifty, बाईस हज़ार सात सौ के आसपास कर रहा है कारोबार। Nifty bank की बात करें तो सिर्फ डेढ़ सौ अंकों के आसपास की एक स्टॉक जो कह सकते हैं कि स्टैंड आउट है वो है हिंद कॉपर का, करीब चार परसेंट के आसपास की तेजी है और शंघाई फ्यूचर्स रिकॉर्ड ऊंचाई पर कारोबार कर रहा है। इसके चलते हम देखने की लगातार मोमेंटम बना हुआ है हिंद कॉपर के शेयर में। अब अपने एक्सपर्ट्स के पास चलते हैं और उनसे ये समझते हैं कि इस वक्त बाजार में आपके लिए ट्रेड के मौके कहां पर बन रहे हैं। शुरुआती जो भी ट्रेड अब तक का हुआ है उसमें कौन-कौन से चुनिंदा ऐसे शेयर हैं जहां पर आपके पैसे बनेंगे। शुरुआत करेंगे इस खास सेगमेंट की। कुणाल जी, सबसे पहले आपके पास आएंगे, बताइए आपके ओपनिंग ट्रेड्स क्या हैं अभी?
Good morning sir. Well, मेरे ओपनिंग ट्रेड्स दो स्टॉक है uh, जिसमें अच्छे खासे ब्रेकआउट रिसेंट डेज में हमें देखने को मिले हैं। सबसे पहला जो स्टॉक है जिसपे मुझे अच्छे खासे मोमेंटम देखने को मिल रही है, एनएम इंडिया। आप uh, देख सकते हो डेली चार्ट स्टॉक ने उसका स्ट्रॉन्ग हर्डल जो 533 के लेवल पे आ रहा था वो ब्रेक किया हुआ है एंड अभी 548 के लेवल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। यहाँ से खरीदारी करके चलने की सलाह है। एनएम इंडिया 530 के एसएल के साथ खरीदारी करके चल सकते हैं हम लोग। 567 का पहला टारगेट है और जैसे ही ब्रेक होता है 595 का दूसरा टारगेट भी हमें देखने को मिल सकता है। एंड uh, दूसरा जो स्टॉक है जिसमें रिसेंट डेज में मोमेंटम देखने को मिली है एंड बॉटम आउट भी अच्छी तरीके से हुआ है स्टॉक। अगर आप देखो डेली चार्ट पे, सो स्मॉलर टाइम फ्रेम पे invert inverted head and shoulder formation का भी ब्रेकआउट दिया हुआ है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। स्टॉक का नाम है नवीन फ्लोरो। खरीदारी करके चलने की सलाह है। लोअर लेवल पे 3130 का हम यहाँ पे एसएल मेंटेन करके चलेंगे। टारगेट की बात कर लेते हैं तो 3330 का पहला टारगेट है और जैसे वो ब्रेक होता है ऊपर में 3475 3475 का दूसरा टारगेट भी हमें देखने को मिल सकता है।
ठीक है, एन लेटर वाले दो शेयरों से शुरुआत, निप्पॉन लाइफ इंडिया मैनेजमेंट और नवीन फ्लोरीन, ये हैं कुणाल जी के रडार पर। संतोष जी, आपके शेयर कौन से हैं? आपने क्या स्पॉट किया ओपनिंग ट्रेड के लिए?
हाँ यस, पहला मेरा भी ट्रेड नवीन फ्लोरीन ही रहेगा। मैं केमिकल स्पेस के साथ जाना चाहूंगा तो नवीन फ्लोरीन पे फोकस रखना चाहिए। थर्टी फोर हंड्रेड तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। नीचे स्टॉप लॉस रहेगा आपका थर्टी टू ट्वेंटी का। इसके अलावा मैं दिग्गज रिलायंस इंडस्ट्री के साथ भी जाना चाहूंगा। ये इसका स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा बन रहा है। स्टॉक दो तीन दिन से कंसोलिडेट कर रहा है अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर। तैयारी है, जैसे ये तीन हजार बीस का लेवल क्रॉस करेगा स्टॉक बड़ी तेजी दिखाएगा। यहाँ पे खरीदारी करना चाहिए। टू नाइन फोर जीरो का स्टॉप लॉस रहेगा, थ्री जीरो टू जीरो का पहला टारगेट रहेगा।
नवीन फ्लोरीन भी संतोष जी के रडार पर है और दूसरा रिलायंस इंडस्ट्रीज में खरीदारी करने की सलाह है। रत्नेश जी, आखिर में आपके पास आएँगे, आपके शेयर कौन से हैं सर, आपका कन्विक्शन कहां पर है?
स्टॉक आपको देना चाहूंगा, दो तो इंटरडे या थोड़ा सा मीडियम टर्म के लिए और तीन थोड़ा सा थोड़ा सा लंबे टाइम के लिए। तो जो पहला स्टॉक रहेगा वो बीएससी। बीएससी में एक वापिस से शानदार ब्रेकआउट यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है बीएससी में यहाँ पे अट्ठाईस सौ अस्सी का स्टॉप लॉस लगा के तीन हजार रुपये तक के टारगेट आते हुए दिख जाएंगे हमको। दूसरा है सीडीएसएल। सीडीएसएल में एक वापिस यहाँ पे राउंडिंग फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, एक ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है, इसमें भी एक अच्छा खासा मुझे ऐसा लगता है कि तेजी बन सकती है। अठारह सौ अस्सी का स्टॉप लॉस लगा ले, ऊपर में जो टारगेट बनेंगे वो दो हजार रुपये तक के बन जाएंगे। और तीसरा है जो आज शायद एफ एंड ओ बैन है, पर उसमें कैश मार्केट में खरीदे कर सकते हैं, हिंद कॉपर। हिंद कॉपर में काफी शानदार एक बॉटम बन चुका है, राउंडिंग फॉर्मेशन बन रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि बड़ी तेजी के लिए तैयार है ये। अगर कोई थोड़ा सा लंबे समय के लिए रखेगा यहाँ पे तो चार सौ पचास से चार सौ साठ रुपए के टारगेट बनेंगे और स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा ले तीन सौ तीस रुपए का।
सही कह रहे हैं सर, हिंदुस्तान कॉपर आज बैन में ही है और वो शेयर अभी भी बैन में ही ट्रेड कर रहा है, बट आपकी जो ट्रेड है वो नोटिसेबल है। देखिए 50 पॉइंट की गिरावट हुई है सिर्फ अभी तक nifty पर। ठीक जी, सुबह में 148 पॉइंट देख रहे थे, तो पहला पॉइंट तो ये bank nifty ने गैप के साथ कर ही दिया आपको कैसे ट्रेड होना है। एक काम और करते हैं, जरा संतोष सर से भी उनका जरा ओपनिंग ट्रेड लेते हैं, फिर मेरे पास एक पर्टिकुलर स्टॉक से पूछने के लिए। संतोष सर जरा आप अपना सौदा बता दीजिएगा,
डिम्पी, मैं डिस्कस कर चुका हूँ रिलायंस इंडस्ट्री और नवीन फ्लोरिन को, तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं।
फिर मैं अपना सौदा पता करता हूँ। सर आप अभी मार्केट के अंदर ये यूपीएल बढ़िया चल रहा है 507। सर हमने काफ़ी दिनों पहले भी इसको नोटिस करवाया था, आपका कन्विक्शन अभी भी हाई है ना सर? एक बार जरा यूपीएल चेक कर लो, फिर मैं इसका एक और पीयर भी पता करता हूँ।
यस डिम्पी, मुझे पूरा केमिकल एंड फर्टिलाइजर स्पेस काफी बजिंग लग रहा है। कमोडिटी जैसे मैंने कहा कि बुलिश आप केमिकल और फर्टिलाइजर मोमेंटम पकड़ रहे हैं, तो यूपीएल जिस दिन nifty से बाहर आया था उसी दिन इसने बॉटम बना दिया है, एक बेस बन चुका, ब्रेकआउट आया है। इमीडिएटली मुझे 525 का टारगेट नजर आता है, 525 के ऊपर टिकता है तो 560 नेक्स्ट टारगेट रहेगा।
रत्नेश सर एक ना कैश का स्टॉक आपसे पता करता हूँ, शेयर का नाम है एस बी सी एक्सपोर्ट्स। मैं कई बार इसको नोटिस करवा चुका हूँ, मैं अपनी स्क्रीन पे ना मैंने एक चार्ट भी नोटिस करवाया हुआ है, एस बी सी आप लिखिएगा, और मैंने अपनी स्क्रीन पे ज़रा चार्ट दिखा रखा है, ज़रा आप इसको देखिएगा और आपको भी पता लगेगा। ये बॉटम बना चुका है सर बीस रुपये के आसपास, अट्ठारह से बीस पे। आज ये छः परसेंट ऊपर है और ये चौबीस पच्चीस रुपये का शेयर हो गया है, बीस रुपये की रेंज पे था। क्वांटिटी की कोई कमी नहीं है, ग्यारह लाख शेयर ओपनिंग में आज सौदा हो गया इसमें। और इसमें जहाँ तक मेरे को ध्यान है शायद इसका सर्किट है दस परसेंट या बीस परसेंट का होगा। ये चार्ट आपकी स्क्रीन पर है सर। ये तीस से बत्तीस रुपये हो जाएगा। मेरे पास डाउनफॉल चैनल का एक ब्रेकआउट है और बेस बना हुआ है।
बिल्कुल डिम्पी जी, इसने बीस रुपए के आसपास में एक अच्छा सपोर्ट लेके बेस बना लिया है। आपने सही पकड़ा, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे बिल्कुल जो लेने से रह गए वो भी यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं। यहाँ पे एक स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए, बाईस रुपए का बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस दे रहा हूँ मैं। ऊपर में जो टारगेट मुझे पहला दिखाई दे रहा है, अगर शॉर्ट टर्म लिए देखे तो सत्ताईस रुपए का, और फिर उसके बाद में तीस रुपए तक के टारगेट इसमें बनते दिखे।
ठीक है, तीस रुपये तक आने के चांसेस है। हमने जो लाइन अपर की खींची हुई ना, इसका रेजिस्टेंस का लेवल शुरू होएगा, तो इस डॉट तीस रुपये पे ही जा रहा है, जो आपको रत्नेश सर भी आपको बता रहे हैं। हमने नोटिस आपको करवा दिया। देखिए बाजार के अंदर अभी गिरावट सिर्फ चालीस पॉइंट की रह गई है और मैं Nifty और bank Nifty के मुकाबले Nifty को पहले जल्दी कवर करता हुआ देखूंगा आपके सामने, और हो सकता है कवरिंग काफ़ी फास्ट भी हो जाए। और अभी आप पुट कॉल रेशो के हिसाब से भी देखेंगे ना, तो थोड़ी थोड़ी कॉल्स की रिकवरी स्टार्ट हुई। अभी वो एग्रेशन नहीं आया, बट वो रिकवरी स्टार्ट हुई। थोड़ा डरा और सहमा हुआ बाजार है, ऊपर आने की अटैम्प्ट लेगा ज़रूर। एक और शेयर जो केमिकल स्पेस से था, मैंने आपको कई बार नोटिस कराया, देखते ही देखते वो बारह सौ रुपये तक का तो हो गया। आपको ध्यान है वन ज़ीरो एट ज़ीरो पे हमने नोटिस कराया था। उस शेयर का नाम है टाटा केमिकल्स। सौ रुपये चल जाना कोई मजाक नहीं है, टाटा केमिकल्स के अंदर चल जाना, वो भी ऐसे माहौल के अंदर। आज भी शेयर दस रुपये ऊपर है, ग्यारह सौ अस्सी यानी कि करीब पौने बारह सौ का शेयर है। आ, किन से पता करें? भागवत साहब से पता करते हैं। भागवत साहब क्या नहीं है, कुणाल पर आरजी है। कुणाल जी आपसे तो बात नहीं हो पाई, आपसे तो पता नहीं लग पाया, लेकिन ये हमारा वन ज़ीरो एट ज़ीरो का दिया हुआ शेयर है टाटा केमिकल्स, दर्शकों के सामने रखा है। सर अभी ग्यारह सौ अस्सी, सौ रुपये आ गए। अब मन में दुविधा है, या तो सौ रुपये बुक कर लूँ या तो सौ रुपये की वेट कर लूँ। सर वेट करना ठीक है या बुक करना ठीक है?
डिम्पी जी, जहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है तकरीबन तकरीबन ग्यारह सौ पिस्तालीस के लेवल का, मुझे नहीं लगता कि इसमें बुक करके चलना चाहिए। मैं तो इतना ही कहूंगा कि वेट करके चलना चाहिए, क्योंकि स्टॉक स्टॉक में अभी भी और भी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है। इनिशियल लेवल की बात करूँ तो बारह सौ पाँच का लेवल है और जैसे ही बारह सौ पाँच क्रॉस करेगा हमें ऊपर में तेरह सौ तक के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे बुक करके चलने की सलाह नहीं दूंगा, वेट करके चलने की सलाह दूंगा। बारह सौ पाँच तेरह सौ के टारगेट हमें ये स्टॉक दिखा सकता है।
ठीक है, 1205 और 1300 के टारगेट्स टाटा केमिकल्स पे आते हुए दिख रहे हैं और पूरे ही केमिकल स्पेस में हम देख रहे हैं कि ज़बरदस्त एक्शन है। क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण, यहाँ पे भी एक बार रत्नेश आप अपनी राय दीजिए। यहाँ पे ब्रोकरेज रिपोर्ट के दम पे अच्छा एक्शन है, साढ़े चार परसेंट की तेज़ी है, पर यहाँ से अब कौन से टारगेट्स आप, आपको सामने दिख रहे हैं?
क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण का चार्ट काफी अच्छा है, इसमें मुझे ऐसा लगता है काफी अच्छा इसमें रनअप हमको ऑलरेडी देखने को मिला था। उसके बाद में फिर करेक्शन हुआ, अब थोड़ा सा जो सप्लाई ले रहा है ये अपने की एवरेजेस के आसपास में सप्लाई है, पुराना इसमें सप्लाई जोन भी पंद्रह सौ रुपए के आसपास का। तो मेरे हिसाब से अब अगर किसी को फ्रेश एंट्री लेना तो एक थोड़ा सा वेट करना चाहिए, पंद्रह सौ रुपए के ऊपर ही निकलता है तो फिर इसमें एक फ्रेश एंट्री ली जा सकती है। फिर यहाँ पे हमको सोलह सौ पचास रुपए तक टारगेट हमको देखने को मिलेंगे और फिर एक स्टॉप लॉस हम वहाँ पे स्टॉप लॉस से ट्रेड करेंगे चौदह सौ तीस रुपए के, पर थोड़ा सा वेट करें पंद्रह सौ रुपए के ऊपर निकलने दें।
ठीक है, 1500 के ऊपर निकलने दे, आ, उसके पहले जो है फिलहाल एंट्री नहीं लेनी है क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण में। इसके अलावा सिंजीन, एक बार इसका भी आप चार्ट चेक कीजिए संतोष, क्योंकि यहाँ पे जो रिपोर्ट आई थी उसके दम पे एक्शन है, पर पूरे स्पेस में हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे करके जो है ज़बरदस्त तेज़ी बन रही है। सिंजीन यहाँ पे साढ़े सात सौ के ऊपर निकला है, कौन से टारगेट्स ध्यान में रखें हम?
यस, आज सिंजीन काफी अच्छा मोमेंटम बन रहा है, मुझे लगता है कि एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। इस काउंटर में ब्रेकआउट आया है, इमीडिएटली मुझे जो टारगेट नजर आ रहा है वो सात सौ पचहत्तर रुपए का है। सात सौ पचहत्तर के ऊपर निकलता है तो स्टॉक में पोटेंशियल है कि साढ़े आठ सौ तक भी जा सकता है। तो स्ट्रक्चर काफी अच्छा है। आज का जो लो है आपके लिए बहुत अच्छा स्टॉप लॉस रहेगा पोजिशनल टारगेट पोजिशनल के लिए, और ऊपर में साढ़े आठ सौ तक की भी अपसाइड देखने को मिल सकती है।
ठीक है, ऊपर में साढ़े आठ सौ की भी अपसाइड सिंजीन में आते हुए दिख सकती है। पर एक और काउंटर जहां पे अब डे हाई के आसपास वो ट्रेड कर रहा है और पिछले सत्र में भी हमने अच्छा एक्शन देखा था, वो है कोल इंडिया। एक बार कुणाल इसका चार्ट चेक दीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो ब्रेकआउट है कितना भरोसा आप करेंगे और अभी फिलहाल डे हाई पे ट्रेड कर रहा है, क्या ये सही मौका है एक फ्रेश ट्रेड में एंट्री लेने का?
वेल, मोमेंटम पॉजिटिव साइड की है, मैं थोड़ा सा वेट एंड वॉच करके चलूंगा। अभी 450 760 के अराउंड स्टॉक का ट्रेडिंग चल रहा है। अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन यहाँ का जो हाई बना है 450 60, यानी कि 459 अगर ब्रेक होता है तो ही मैं यहाँ पे खरीदारी करके चलूंगा, क्योंकि 459 के बाद पहला लेवल 466 का होगा, उसके बाद 488 तक की मोमेंटम हमें स्टॉक दिखा सकता है। तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच करके चलने की सलाह है। ब्रेकआउट तो हमें मिल चुका है स्मॉल टाइम फ्रेम पे सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्मेशन का, बट वेट कीजिए थोड़ा सा, 459 के ऊपर जाता है तभी बाय करके चलिए।
ठीक है, कोल इंडिया को लेकर ये व्यू खरीदारी करने की सलाह है। चार सौ सत्तावन रुपए के आसपास का भाव इस वक्त चल रहा है इसका। लेकिन एक शेयर पावर सेगमेंट से, क्योंकि हम लगातार मजबूती देख रहे हैं और लगातार अच्छे मूव्स हैं इसमें, वो है NTPC का। Nifty का टॉप गेनर भी है, तीन सौ तिहत्तर रुपए का भाव है। रत्नेश जी जरा चेक कीजिए NTPC, इस रनअप में ये शेयर आपको कहां तक जाता हुआ दिख रहा है?
NTPC ने काफी अच्छा एक यहाँ पर रिटर्न दिया अपने निवेशकों को, काफी अच्छा इसमें कंटिन्यू हाई, थोड़ा सा चार्ट पे स्ट्रेच जरूर है, पर मुझे ऐसा लगता है अभी भी इसमें जो तेजी है थोड़ी सी बरकरार रहेगी। तो किसी ने नीचे निचले स्तर से ले रखा तीन सौ साठ रुपए के स्टॉप लॉस से जरूर इस तेजी को राइट करते रहना चाहिए। ऊपर में जो टारगेट बनते हैं चार सौ दस से चार सौ तीस रुपए तक के बन सकते हैं।
ठीक है, 410 से 430, 373 पर फिलहाल शेयर है। तीन परसेंट की तेजी ऑलरेडी इसमें हो रही है, लेकिन आपको और ऊपर के टारगेट इसमें देखने को मिलेंगे।
अब, आज हम देख रहे हैं कि जो भी ये लैब वाले शेयर्स हैं, मेट्रोपोलिस में अच्छी तेज़ी है, डॉक्टर लाल पैथ लैब में अच्छी तेज़ी है। डॉक्टर लाल पैथ लैब करीब करीब इस वक्त तीन परसेंट के आसपास की तेज़ी दिखा रहा है। लेकिन एक स्टॉक जो थोड़ा सा नीचे है उसके बारे में व्यू लेते हैं, वो है पेज इंडस्ट्रीज का करीब करीब तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास की गिरावट इसमें दिख रही है। कुणाल जी, पेज इंडस्ट्रीज क्या ये और फिसलेगा या फिर बाय ऑन डिप्स वाला शेयर है ये?
वेल, पेज की बात कर रहे हैं, अभी जिस हिसाब से स्टॉक डाउन साइड की मोमेंटम देखने को मिल रही है छत्तीस हजार चार सौ के लेवल पे, मुझे लग रहा है कि यहाँ से और भी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है स्टॉक में, क्योंकि अगर मैं इंट्राडे चार्ट की बात करूँ तो गैप डाउन ओपनिंग हुआ है और लाइकली चांसेस है ये गैप डाउन ओपनिंग पे पैंतीस हजार तीन सौ साठ तक के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। सो व्यू नेगेटिव साइड का ही है, पैंतीस हजार तीन सौ साठ तक के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। और ये लेवल अगर आते हैं, अगर ये लेवल को स्टॉक अप्रोच करता है तो मैं कहूँगा वहां पे हमें खरीदारी करके चलना चाहिए, क्योंकि वहां पे काफी अच्छा सपोर्ट स्टॉक में दिख रहा है और वहां से स्टॉक बाउंस बैक होकर वापस चालीस हजार तक के भी लेवल दिखा सकता है। तो पैंतीस तीन सौ साठ, पैंतीस तीन सौ के लेवल के लिए वेट करना चाहिए।
ठीक है, पैंतीस तीन सौ साठ के स्तर के लिए आप पेज इंडस्ट्रीज में व्यू, वेट कीजिए और ये शेयर चालीस हजार रुपये तक जाने का दमखम रखता है। एक और शेयर जिसमें हम देख रहे हैं कि तीन हजार रुपये के ऊपर अच्छी मजबूती लगातार बनी हुई है, वो है कमिंस का। कमिंस पर आपसे व्यू लेंगे संतोष जी, कैसा लग रहा है आपको शेयर और कितनी तेजी आप इसमें देख रहे हैं? फ्रेश लॉन्ग इनिशिएट करें इसमें?
आ, ये स्टॉक काफी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है, एक कंसोलिडेशन के बाद फिर से तेजी दिखा रहा है। 3100 के आसपास थोड़ा सा एक साइकोलॉजिकल हर्डल हो सकता है ऑप्शन डेटा के हिसाब से। 3100 क्रॉस करता है तो फिर और तेजी बन सकती है। व्यू बुलिश है, अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते चलिए और बने रहिए। नीचे जो स्टॉप लॉस रहेगा 3030 का रहेगा।
तो थ्री जीरो का स्टॉप लॉस कमिंस इंडिया के लिए। रत्नेश जी आप चेक कीजिए के ई आई इंडस्ट्रीज बढ़िया तेजी पर आज भी शुरुआत हुई है और कुछ सत्र से मोमेंटम है हम देख रहे हैं इस शेयर में। आ, महीने भर की बात करें तो करीब करीब बाईस चौबीस परसेंट के आसपास का उछाल है, चार हजार रुपए के स्तर को कर लिया है। के ई आई इसमें क्या टारगेट्स आएंगे आपके हिसाब से?
के इंडस्ट्री देखेंगे तो इसमें भी काफी अच्छा आउट परफॉर्मेंस इंडाइसेस को आउट परफॉर्म करा है और इसमें भी हाई हाई बने हैं। अब हालांकि ये, ये अपना शॉर्ट टर्म एवरेज से बहुत ज्यादा स्ट्रेच नहीं है, तो मुझे ऐसा लगता है अभी जो तेजी है इसमें बरकरार रह सकती है। तो अगर शॉर्ट टर्म या मिड टर्म की हम बात करें तो फोर्टी टू हंड्रेड बयालीस सौ से लेकर चौवालीस सौ रुपये के टारगेट इसमें आते हुए देख सकते हैं। तो जिसके पास में बिल्कुल यहाँ पे सैंतीस सौ पचास रुपए के स्टॉप लॉस से बने रहे।
ठीक है, बाजार के अंदर ना गिरावट जस के तस है, वहीं का वहीं रुका हुआ मार्केट है अभी भी। आप देखो कि 40 पॉइंट की गिरावट है। मैं एक ना शुरुआती डाटा आपको बताता हूँ। देखो बाजार खुले हुए करीब करीब 20 मिनट हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ना मार्केट के अंदर टसल इतना ज़ोर का है, वो आमने सामने खड़े हैं। मैं आपको एक नंबर बताता हूँ, आपको उससे थोड़ा आइडिया लगेगा कि अच्छा मैं क्या कहना चाहता हूँ। इस समय बाजार को जो ऊपर लेके जाने वाले लोग हैं ना, वो है 101, 101, गौर से सुनना, वो 101 है। और जो नीचे की तरफ धकेल रहे हैं लोग हैं वो है 98 लोग। तो सिर्फ देखो, सिर्फ 3 लोगों का फ़र्क है 100 के ऊपर। और आप ये एडवांस डिक्लाइन में भी आपको दिखेगा। ये हालांकि मेरे पास जो नंबर आता है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नंबर है, लेकिन फिर भी मैं आपको बेसिक बेसिक बता रहा हूँ जो आपको मार्केट ब्रेथ भी दिख रही है। 90 वर्सेस 90, क्या कांटे की टक्कर चल रही है इस समय, और दोनों जोर लगाए हुए हैं। एक कहता है कि मैं आपको बेस बना के रखूँगा, एक कहता है मैं यहाँ से तोड़ के रहूँगा, यानी कि प्रॉफिट बुकिंग करा के रहूँगा। और दोनों के बीच में टफ फाइट चल रही है। अगला हो सकता है 20 मिनट ऐसा ही चले। कृपा करके ऑप्शंस वाले सावधान हो जाएं, ज़्यादा बड़ी पोजीशंस ना लें, क्योंकि पलड़ा जिस तरफ भारी बैठेगा उस तरफ उस तरफ मार्केट लेता जाएगा पोजीशंस को। मेरे से अगर आप पूछेंगे निजी तौर पर कि आपको क्या लगता है, तो मैं अपने निजी तौर पर लगूंगा, मेरे को लगता नहीं कि अभी अभी इस शुरुआती डाटा को देखने के बाद मेरा कन्विक्शन कोई हाई है, मेरे को Nifty प्लस करना, मेरे को Nifty बहुत सारी प्लस नहीं करना। मैं अभी 15-20 मिनट और वेट करूँगा, फिर देखते हैं क्या होगा क्या नहीं होगा टाइप वाला कंसेप्ट है। अलग अलग stocks पकड़िए ना, बढ़िया मूवमेंट आपको मिल रहा है। एक शेयर आपको, चलो मैं नोटिस आपका हौसला बुलंद करवा देता हूँ। रिलायंस इंडस्ट्रीज जरा स्क्रीन पे दिखाइए, आज का बॉटम और आज का हाई, अभी डेज हाई पे आ गया रिलायंस इंडस्ट्रीज। आप दूसरे चैनल भी इसको नोटिस करवाएंगे और ट्रेडिंग कॉल्स में तब्दील हो गई है। जरा जल्दी से ऑप्शंस का ट्रेड है तो कोई पता करते हैं, नहीं तो सामने का भी पता कर लेते हैं, क्योंकि कैश का भी मिल जाता है। तो संतोष सर जरा चेक कीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज।
भी मेरा ओपनिंग ट्रेड रिलायंस इंडस्ट्री था। मैंने यही कहा था कि मुझे लग रहा है कि ये जो कंसोलिडेशन हो रहा है एक बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। जिस दिन ये स्टॉक 3020 को निकालेगा एक बड़ी तेजी के लिए तैयार है। बहुत स्टॉक का जिस हिसाब से पैटर्न है और कुछ फंडामेंटल डेवलपमेंट्स है, उस हिसाब से लगता है कि ये स्टॉक इस साल लीड कर सकता है। और आप कॉल ऑप्शन खरीदना चाहे तो 3000 का कॉल ऑप्शन खरीद सकते हैं, जो अभी पैंतीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे आपको पच्चीस रुपए का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। जो टारगेट रहेंगे ऊपर में पचास से साठ रुपए के रहेंगे।
हम्म, ये एस बी सी के मैं आपको मैं जिक्र कर रहा था ना, ये शेयर करीब 9% ऊपर आ गया, 10% का तो सर्किट ही है इसमें। मैंने थोड़ी देर पहले इसको चेक कर लिया था कि इसका सर्किट वगैरह कब है, तो मैं आपको बता देता हूँ इसका सर्किट पच्चीस रुपये सत्तर पैसे का, और अभी शेयर जो आ गया है वो आ गया है पच्चीस रुपये तीस पैसे का। ठीक है, तो ये अभी सर्किट लगा देगा 10% का, हो सकता है आज ही आज में अभी लगा दे ये। ठीक जी, और वॉल्यूम आप चेक कर लो, 24 लाख शेयरों का ट्रेड हो गया। 11 लाख थे थोड़ी देर पहले मैंने आपको जब नोटिस कराया था, अभी 24 लाख शेयर हैं, just double of the volume हुआ है। किसी को एग्रेशन है, किसी को बहुत जल्दी है शेयर को खरीदने की, वो वेट ही नहीं कर रहा, वो भाव नहीं देख रहा है बिल्कुल भी। ठीक है, वैसे नोटिस करवाना था, एक्चुअली हमारे पास कॉलर्स के काफ़ी सारे सवाल आते रहते हैं, तो उसमें से एक सवाल में से मैंने एक छांट के आपके सामने रख दिया। आप अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछ पाछ के ही ट्रेड किया कीजिएगा बॉस। हाँ, आ जाते हैं कुछ और शेयर्स पे। Nifty में अभी भी चौवालीस पॉइंट की गिरावट है। मेरा भी कन्विक्शन उतना हाई नहीं है Nifty को प्लस करने में, फिर से रिपीट कर देता हूँ। आ जाते हैं stocks पे। मैंने कुछ एक शेयर्स निकाले हैं जहाँ पर आज लॉन्ग पोजीशंस बन रही है बढ़िया वाली, वो आपको दिखाता हूँ। मेट्रोपोलिस दिखाइए एक बार जरा, शायद पूछ लिया गया इसके बारे में। एक शेयर मैं आपको दिखाता हूँ, अतुल इंडस्ट्रीज़। अतुल का ना डिलीवरी बेस भी कल अच्छा है, जो डेरिवेटिव्स को ट्रैक करता है उसको पता होगा इसके बारे में कि डिलीवरी बेस अतुल इंडस्ट्रीज़ का काफ़ी बढ़िया बना है। रत्नेश सर जरा अतुल लिमिटेड चेक करना है, शेयर चलेगा क्या?
अतुल लिमिटेड बिल्कुल काफी दो एक लास्ट सेशन में हमको काफी एक मोमेंटम हमको दिखाई दिया था, काफी अच्छा वॉल्यूम यहाँ पे दिखाई दिया था। हालांकि बेस फॉर्मेशन यहाँ पे करेक्शन कंटिन्यू दिख रहा है, पर ऐसा लगता है कहीं ना कहीं छोटा मोटा बेस जरूर बना रहा है। बड़ी तेजी तो यहाँ पे मुझे नहीं बोल सकता भी, पर हाँ यहाँ पे तिरसठ सौ तीस रुपए तक के लिए आ सकता है। तो एक स्टॉप लॉस लगाएंगे हम ये इकसठ सौ अस्सी रुपए का, तिरसठ सौ तीस रुपए तक के लिए छोटे शॉर्ट टर्म या बहुत ही छोटे बाउंस के लिए जरूर एक प्ले करा जा सकता है।
ठीक है, कुछ कुछ और ट्रेड भी मैं आपको नोटिस करवाता हूँ जहाँ पर मार्केट का मोमेंटम थोड़ा फास्ट हमको या फिर ठीक बनता हुआ दिख रहा है। एक बार जरा आप आ, मेरे को लिकर वाले stocks वापस से दिखाएंगे सारे लिकर वाले stocks जहाँ पर पोजीशंस बनी है क्या, देखते हैं एक बार चेक करते हैं। सारे दिखाइए, United Spirits, UBL, Tilak Nagar, Global Spirits, सबके सब दिखाएं लिकर के stocks. इनमें कोई भी बड़ा शेयर अभी तक ऐसा नहीं दिख रहा है बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशंस बन जाए। अभी तक तो सब <clears throat> फ्लैट या तो पॉजिटिव है। यूबीएल थोड़ा बहुत चल रहा है गर्मी वर्मी की वजह से, और बेंगलुरु में इनका एक्सपेंशन भी है और बेंगलुरु में इस समय गर्मी थोड़ी हाई है और वैसे कुछ ज़्यादा नोटिस नहीं हो रहा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ एक और चेक चेक करता हूँ मैं आपके लिए। आ, मन्नापुरम, मन्नापुरम एक बार दिखाना संतोष सर, एक बार जरा मन्नापुरम चेक करना।
यस, इन stocks की बात करें तो हमने एकदम देखा था बिकॉज ऑफ गोल्ड की प्राइसेस की वजह से आज फिर से तीन चार दिन के कंसोलिडेशन के बाद तेजी दिखा रहा है। लग रहा है कि स्टॉक तेजी दिखाएगा। 200 के आसपास कॉल राइटर थोड़ा सा बैठे हुए इसलिए वहां पे पॉज ले रहा है। 200 के ऊपर अगर टिकने में कामयाब हो जाता है तो आपको एक दो सौ पंद्रह रुपए तक की अपसाइड देखने को मिल सकती है। नीचे इसका जो सपोर्ट रहेगा 193 का रहेगा।
हम्म, देखो अब गिरावट आ गई है पैंसठ पॉइंट की Nifty की। बस यही मेरा पॉइंट था जो मैं आपको नोटिस कर रहा था कि हमारा तो मन ही नहीं कर रहा पोजीशंस लेने का। और शुरुआती डाटा भी मैंने आपको एक सौ एक निन्यानवे वाला दिखाया था, फिर आपको एडवांस डिक्लाइन भी दिखाया था। ये सारी चीज़ें इसलिए दिखा रहा था कि आप इसके भी अभी थोड़ा रुक जाओ बॉस, अभी थोड़ा रुक जाओ, है ना, थोड़ा रुक जाओ, मौका मिलेगा। सत्तर पॉइंट करीब दो सौ पॉइंट का कट आ चुका bank Nifty पे, अभी थोड़ा रुक जाओ। आप बाईस पाँच सौ के आसपास चेक करेंगे, समझ में आएगा, ट्रेड लेंगे, नहीं तो छोड़ भी देंगे। इंडाइसेस वाले कृपा करके थोड़ा रुक जाए, हाँ stocks वाले काम करें, खूब करें, भर भर के करें, कोई दिक्कत नहीं किसी तरह की, सब कुछ चंगा सी।
ऐसा कुछ चलता हुआ दिख रहा है मार्केट के अंदर। एक दो कैश के स्टॉक में और पता कर लेता हूँ ज़रा। ज़रा दिखाएं आप पेट्रोनेट एलएनजी, काफ़ी दिनों बाद आज फिर से तीन परसेंट शुरुआत में दिख रहा है। पेट्रोनेट एलएनजी बाजार दिखाएंगे, Petronet LNG. Ratnesh sir, Petronet LNG check करो तो।
डिम्पी जी, सुबह मॉर्निंग ओपनिंग ट्रेड भी था ये पेट्रोनेट एलएनजी, इसमें मेरा कॉल भी दिया हुआ। इसमें राउंडिंग फॉर्मेशन बना है, डेली चार्ट पर काफी अच्छा इसमें फॉर्मेशन है, काफी बड़ा ब्रेकआउट, काफी लंबे कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट है इसमें। अ, अगर कोई मीडियम टर्म भी रखना चाहता है तो रख, रखना चाहिए। यहाँ पे मुझे 330 350 रुपए तक के टारगेट आते दिखाई देते हैं। स्टॉप लॉस भी बहुत पास का, पर इसी रिवॉर्ड इसे 300 रुपए के स्टॉप लॉस से यहाँ पे रख लेना चाहिए। और मेरे दो जो सुबह ओपनिंग ट्रेड थे, सी डी एस एल और बी एस सी दोनों के अपडेट है, दोनों पाँच पाँच, सी डी एस एल पाँच परसेंट और बी एस सी तीन परसेंट हो गया डिम्पी जी। तो ये दोनों में मुझे ऐसा लगता है कि हमारे दर्शकों ने थोड़ा पैसा बना लिया होगा।
थोड़ा नहीं सर, बहुत पैसा बना लिया हुआ है, क्या बात कर रहे हो आप। आज तो मार्केट के अंदर गिरावट भी थी, गिरावट के अंदर अगर आपके शेयर चलते हुए दिख जाए, वो भी तीन तीन परसेंट डेज हाई पे टंग जाए, और क्या चाहिए, क्या चाहिए किसी को और। हाथ कंगन को आरसी क्या सामने सामने बता रहे हैं ना, ट्रांसपेरेंसी से अरे बॉस कैसे लेके आए। अब हम आपके सौदे पंच नहीं करवा सकते बॉस, ये तो देखिए, ये तो आपको अपने मोबाइल से करने होंगे, अपने डीलर से करवाने होंगे। इतना ही कर सकते हैं कि वे अच्छे अच्छे ट्रेड मेहमानों के से आपके सामने हम रख देते हैं। खुद से भी अपना दिन भर का एनालिसिस लगाने की कोशिश करते हैं कि आपको साफ़ सुथरा बढ़िया ट्रेड मिल जाए। कोई वन मैन शो नहीं है, कोई ये नहीं है कि आप मेरी जय जयकार करो, कोई प्रोमोज नहीं बनवाते, कोई कुछ नहीं करते। शांति से सीधे सीधे सपाट सपाट चीज़ें रख देते हैं, जो हमारी अकल है, हमारी समझ है। हम हो सकता है बेअकले भी हो जाएं, लेकिन आपके पास अगर अकलवान लोग और हैं तो आप उनका फ़ायदा भी ज़रूर लिया कीजिएगा। सिर्फ हमारे तक ही सीमित ना रहें। ये खुल्लम खुल्ला ओपन मंच से मैं बोल रहा हूँ। नब्बे पॉइंट पचानवे पॉइंट की गिरावट आ गई, आप देखो सौ पॉइंट ठुक गया bank Nifty नीचे आ गया। इसीलिए मैं आपको रोक रहा था कि मेरा मन नहीं है अभी तक Nifty को प्लस करने का, और मैं रुकूंगा, मैं अभी भी रुकूंगा। मैं फ्रेंकली बोलूँ आपसे, मैं बाईस हज़ार पाँच सौ को एक बार देखना चाहता हूँ। मेरे को लग रहा है कि सौ पॉइंट और ना ड्रैग कर जाए। ये जो फ्री फॉल जैसा आपको दिख रहा है ना कि चालीस पॉइंट से सीधा एक सौ बीस पॉइंट लेके आ गया, ये, ये जो गिरावट है, ये टिपिकली फ्राइडे फैक्टर भी इसके अंदर इंक्लूड करना आप। इंस्टीट्यूशनल हाई पे खड़े हैं अट्ठावन पे, और भसीन जी आज भी आपको शेयर उल्टा बता के गए अपनी थ्योरी कि जब इंस्टीट्यूशनल हाई पे आ जाएं तो बिकने की तैयारी हो जाती है। हालांकि मैं थोड़ा देखभाल के चलूँगा, बट फिर भी ये जो रोका हमने, आपको लगता है कि आपके बेहद बेहद काम आया होगा, और उम्मीद करता हूँ कि हम आपको, चलो ठीक है प्रॉफिट पहुँचा नहीं पहुँचा पाए, लेकिन आपका घाटा करवाने से तो रुकवा ही दिया ना हमने। एस के एफ इंडिया, एक बार ज़रा ये शेयर और दिखाना। ये शेयर है चार हज़ार सात सौ का, सैंतालीस सौ रुपये वाला शेयर है। एस के एफ इंडिया बढ़िया पोजीशन है, आज ही पचास और दो सौ दिनों के एवरेज का ब्रेकआउट करके ये शेयर ऊपर जाने को तैयार हो रहा है। पाँच हज़ार की कर रहे हैं इसकी तैयारी हम। एस के एफ इंडिया, कुणाल परार जी जरा चेक करोगे आप?
Definitely sir, four seven zero, four seven zero one के अराउंड स्टॉक ट्रेड कर रहा है एंड जिस हिसाब से स्टॉक में मोमेंटम हमें देखने को मिल रही है, ऑलरेडी काउंटर ने चार हजार तीन सौ के अराउंड का ब्रेकआउट दे दिया था एंड अगर मैं थोड़ा सा और एड ऑन करूँ तो चार हजार के लेवल पे अच्छा खासा बॉटम भी बनाया था। पहले भी चार हजार का बॉटम बना के स्टॉक ने पांच हजार पांच सौ तक के लेवल दिखाए थे। ना व्यू मेरा यहाँ पे पर्टिकुलरली उन लोगों के लिए है जिनके पास ऑलरेडी पोजीशन बनी हुई है, क्योंकि अभी फिलहाल जो एसएल आएगा वो चार हजार तीन सौ सत्तर, चार हजार तीन सौ पचास के लेवल पे आएगा। तो नई पोजीशन बनाने का रिकमेंडेशन तो मेरे ओर से नहीं है, जिनके पास ऑलरेडी है उनके लिए है, वेट कीजिए, होल्ड कीजिए चार हजार आठ सौ बीस, और जैसे ही चार हजार आठ सौ बीस होता है पांच हजार से लेके पांच हजार पांच सौ तक के लेवल एसकेएफ इंडिया में हमें आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। सो होल्ड करके चलने की सलाह है।
ठीक है, होल्ड करके चलने की सलाह है आपके लिए। एसकेएफ इंडिया ये बेयरिंग वाली ही कंपनी है। एनआरबी बेयरिंग के शेयर में भी हमने तेजी हाल फिलहाल के कुछ सत्रों में देखी है, लेकिन आपकी स्क्रीन पर भारती हेक्साकॉम जैसी कि उम्मीद थी, जैसे कि ग्रे मार्केट के प्रीमियम सजेस्ट भी कर रहे थे कि लिस्टिंग अच्छी होगी और अच्छी लिस्टिंग होने के पूरे के पूरे संकेत दिख रहे हैं। बत्तीस परसेंट ऊपर, यानी कि जो अनुमान थी, जो उम्मीदें थी, उससे कहीं बेहतर लिस्टिंग भारती हेक्साकॉम की होने जा रही है। और लिस्टिंग हो भी क्यों ना, तीस गुना ये इशू सब्सक्राइब हुआ था। हालांकि पूरा का पूरा ये ऑफर फॉर सेल है, जो तमाम निवेशक हैं थोड़े थोड़े एग्जिट ले रहे होंगे इसमें से, लेकिन ये कंपनी मजबूत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। राजस्थान में अपनी सेवाएं देती है और नॉर्थ ईस्ट के इलाकों में अपनी सेवाएं देती है। पुरानी कंपनी है, भारती एयरटेल की ही सब्सिडरी है, उसकी ही कंपनी है और भारती एयरटेल के ब्रांड के नाम से ही सेवाएं देती है, कोई अलग से आ, नाम नहीं है इसका। लेकिन आप देखिए तैंतीस परसेंट के प्रीमियम पर ये सेटल हुई है, तो एक बेहतरीन लिस्टिंग। और हमने जब अपने खास सेगमेंट आईपीओ कॉर्नर में इस आईपीओ को लेकर राय दी थी तो आपके लिए सब्सक्राइब करने की ही सलाह थी और लॉन्ग टर्म के लिए रखने की इस पर सलाह दी गई थी। तो जो सलाह उसके हिसाब से आपको रिवॉर्ड भी मिल रही है। बत्तीस तैंतीस परसेंट ऊपर ये सेटल हुआ है। इशू प्राइस है पाँच सौ सत्तर रुपये, सात सौ पचपन रुपये के भाव पर ये सेटल हुआ भारती हेक्साकॉम का। एक बार सेटल हो जाएगा, उसकी भी ये तस्वीरें देखिए लाइव आपके सामने आ रही हैं। लिस्टिंग को लेकर वहां पर तैयारी चल रही है। नौ बज के अड़तालीस मिनट हो गए हैं और बारह मिनट बाद जब ये लिस्ट हो जाएगा ऑफिशियली, उसकी भी तस्वीरें आपके सामने हम दिखाएंगे आपको और लिस्टिंग का अपडेट भी आपको देंगे कि आखिर लिस्ट होने के बाद कंपनी क्या चाल दिखा रही है। लेकिन एक बेहतरीन लिस्टिंग की तैयारी। एक और शेयर जिस पर व्यू लेंगे संतोष जी आपसे, वो है एस्टर डीएम का। एस्टर डीएम में दरअसल आज उनकी बोर्ड की बैठक है। इंटरिम डिविडेंड पर, स्पेशल डिविडेंड पर आज वो विचार भी कर रहे हैं। और हमने देखा था कि परसों के सत्र में ये शेयर बहुत तेजी से चला था एस्टर डीएम का। आज भी तीन परसेंट के आसपास की तेजी है। एस्टर डीएम आपको कैसा लग रहा है चार्ट पर और क्या आपको लगता है कि और चलेगा शेयर ये?
यस अभिषेक, स्टॉक की बात करें तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है। हालांकि 500 इस न्यूज के बाद 500 रुपए पे थोड़ा सा दे रहा है, मुझे 500 के लेवल पे रहेगी। अगर ये 500 का लेवल क्रॉस करने में कामयाब हो जाता है तो मुझे लगता है मोमेंटम और बढ़ेगा, 550 की ओर देख, लेवल देखने को सकते हैं। इन केस 500 पे अटकता है तो नीचे जो लेवल है 470 का वो वॉच करना है। 470 फिसलता है तो फिर स्टॉक थोड़े टाइम के लिए साइडवेज हो जाएगा। तो कुछ लेवल से उन पर वॉच रखिए, वो लेवल्स क्रॉस करें तो फिर आप एंट्री बना सकते हैं।
पर आपके लिए एंट्री पॉइंट एक बन सकता है एस्टर डीएम के शेयर में। लेकिन चलिए ये जान लेते हैं कि आपके लिए ऑप्शंस में कमाई के मौके कौन से शेयर में या फिर कौन से इंडेक्स में बन रहे हैं। लेकर आएंगे ऑप्शंस का चैंपियन। हमारे आज के खास एक्सपर्ट नीलेश जैन जुड़ गए हैं सेंट्रम ब्रोकिंग से। नीलेश जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। बताइए क्या ट्रेड करना है, इंडेक्स पर व्यू बना रहे हैं या फिर stocks में कमाई के मौके मिलेंगे?
Very good morning to you Abhishek ji. बिल्कुल देखिए, स्टॉक स्पेसिफिक फोकस करना चाहिए क्योंकि इंडेक्स में हमें वॉलेटिलिटी काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। अगर स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो कुछ चुनिंदा stocks है जहाँ पे अभी भी हमें स्ट्रेंथ नजर आ रही है। Tata Motors पर्टिकुलर काउंटर है जहाँ पे एक लगातार high top and high bottom formation बनता हुआ नजर आ रहा है, तो ये मोमेंटम है यहाँ से कैरी फॉरवर्ड होता हुआ नजर आ रहा है। अंडरलाइन की बात करें तो 1050, 1060 तक के लेवल्स हमें अप्रैल सीरीज में शॉर्ट टर्म के लिहाज से देखने को मिल सकते हैं। इसीलिए एट द मनी का कॉल ऑप्शन 1030 का जो लगभग 20 रुपए के आसपास फिलहाल ट्रेड हो रहा है, इसे लॉन्ग करके चल सकते हैं। 16 रुपए का स्टॉप लॉस रखना होगा। पहला टारगेट 27 रुपए का होगा, दूसरा टारगेट 32 रुपए का होगा। Tata Motors की अगर हम लॉट साइज की बात करें तो 1425 का लॉट साइज है। इन टर्म ऑफ रुपीज अगर हम रिस्क की बात करें तो 6400 के आसपास का रिस्क निकल के आ रहा है एंड लगभग साढ़े पंद्रह हजार के आसपास के रिवॉर्ड बनते हुए नजर आ रहे हैं अगर सेकंड टारगेट अचीव होते हैं तो। तो इसीलिए Tata Motors में एट द मनी का कॉल ऑप्शन लॉन्ग करके चल सकते हैं।
ठीक है, Tata Motors एक सौ चौबीस, एक हज़ार चौबीस का भाव है, एक परसेंट के आसपास की तेजी है। एट द मनी ही कॉल है ये। एक हज़ार तीस की कॉल खरीदनी है आपको, बीस से इक्कीस रुपए के भाव में आपको मिलेगा और स्टॉप लॉस सोलह रुपए का लगा के चलना है। लक्ष्य सत्ताईस बत्तीस रुपए का। अधिकतम जो नुकसान है छः हज़ार चार सौ बारह का, अधिकतम मुनाफा इसके डबल से भी ज़्यादा पंद्रह हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये का आपको मुनाफा होगा प्रति लॉट की। ये कैलकुलेशन है नीलेश जी की तरफ से। Tata Motors के शेयर में मजबूती भी देख रहे हैं, लेकिन बाजार पर एक व्यू देखिए, सौ अंक नीचे है Nifty. अभी 120, 125, 30 अंक हो गया था, थोड़ी थोड़ी वॉलेटिलिटी भी है और जैसा कि डिम्पी बता रहे थे कि फ्राइडे वाला फैक्टर भी है, उसको आप भी ध्यान में रख के चलिएगा। बाईस छः सौ पचास के आसपास के स्तर हैं। Nifty bank की बात करें तो करीब करीब ढाई सौ अंकों के आसपास की गिरावट हम देख रहे हैं Nifty bank में। थोड़ी थोड़ी सी माहौल में कमजोरी है। एक शेयर इस पर व्यू लेंगे रत्नेश जी आपसे, सोना बी एल डब्ल्यू। जरा शेयर चेक कीजिए सर, बताइए क्या करना है इसमें, और तेजी तो ऑलरेडी इसमें हो रही है, ये तेजी क्या सस्टेन करेगी?
सोना कॉम्स चार्ट देखे तो बिल्कुल इसमें धीरे धीरे स्लो मूवमेंट अपसाइड का आता हुआ दिख रहा है, बेस बनता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो छह सौ पचास रुपए के स्टॉप लॉस लगा के बिल्कुल यहाँ पे तेजी, जो पहला यहाँ पे जो सप्लाई आएगा सात सौ दस, सात सौ पंद्रह रुपए का आएगा, उसके बाद में वापस से तेजी इसको सात सौ अस्सी रुपए तक लेके जाएगी। तो बिल्कुल यहाँ पे छह सौ पचास रुपए के स्टॉप लॉस से तेजी करी जा सकती है।
ठीक है, तो सोना बीएलडब्ल्यू यहाँ पे रखनी है नज़र, क्योंकि टेस्ला के चीफ इलॉन मस्क ने ये भी बोला है कि अब वो इंडिया जल्द आने वाले हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से उनकी होगी मुलाकात और कई सारे काउंटर्स जो कि ऑलरेडी ऐसा खबरों में है और कुछ रिपोर्ट्स बताती हैं कि कुछ काउंटर्स ऑलरेडी ऐसी टेस्ला ऐसी कंपनीज को सप्लाई करते हैं। तो एकदम सही बात है कि जब इंडिया में एंट्री होगी तो अपने एग्जिस्टिंग सप्लायर्स को ऑर्डर देना वो ज़्यादा पसंद करेंगे। आप सोना बीएलडब्ल्यू में इसी लिहाज से शायद एक्शन भी देख रहे हैं, चार परसेंट की यहाँ पे तेज़ी है। साथ ही साथ संवर्धना मदरसन यहाँ पे भी आप नज़र रखें क्योंकि ये काउंटर भी one of the Tesla providers है। इसको लेकर भी हम देख सकते हैं कि ठीक है, यहाँ पे भी आप देखिए एक परसेंट की तेज़ी ज़रूर है। तो ये दो अहम काउंटर सोना बीएलडब्ल्यू और संवर्धना मदरसन, यहाँ पे ऑटो एंसिलरी स्पेस में आज दिख रहा है एक्शन। पर ऑटोज में एक काउंटर जो कि थोड़ा सा कमज़ोर ज़रूर हो रहा है और कितनी प्रॉफिट बुकिंग इसमें आ सकती है, एक बार संतोष एमएनएम का चार्ट देखिए, क्योंकि Tata Motors पे देखिए हम देख रहे हैं कि सुबह से ही अपटेक आ रही है, पर एमएनएम थोड़ा कमज़ोर इसलिए हो रहा है क्योंकि इसने पिछले आ, पिछले दो दिनों का जो लो था उसको तोड़ा है। आ, और कितने स्तरों तक जा सकता है? फिलहाल एक परसेंट की गिरावट है यहाँ पे।
यस, एमएनएम का स्ट्रक्चर था लेकिन एक थोड़ा सा ओवरबॉट में चले गया था, तो मुझे लगता है थोड़ा सा पुल बैक आ सकता है टुवर्ड्स टू थाउजेंड रुपीज। सो 2000 से 1980 के बीच में आता है तो फिर एंट्री के मौके ढूंढिएगा। बाकी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो बने रहिए, शॉर्ट टर्म करना चाहते हो तो पुल बैक का वेट कीजिए। अभी 2000 से 1980 के बीच में मौके ढूंढिएगा।
ठीक है, यहाँ एक शॉर्ट टर्म डिप ज़रूर आ सकती है एमएनएम पे। पर एंटेरो हेल्थ केयर सॉल्यूशंस यहाँ पे आ, हमने आपको बताया था कि बेहतरीन रिपोर्ट आई है ब्रोकरेज की तरफ से और फिलहाल जो है अपर सर्किट पे आ, आपको ये काउंटर दिख रहा होगा एंटेरो हेल्थ केयर। मैं देख रही हूँ कि इसने मौका दिया नहीं, जी हाँ एंट्री का मौका तो इसने ज़रूर दिया, बट उसके बाद 10 से 15 मिनट में ही 20 परसेंट का अपर सर्किट इस काउंटर में हमने आते हुए देखा। एंटेरो हेल्थ केयर फिलहाल जो है एक अपर सर्किट पे लॉक्ड है। इसके अलावा आशियाना हाउसिंग यहाँ पे भी हमने आपको बताया था 15 परसेंट का यहाँ पे एक अच्छा सर्किट लगा हुआ है। और साथ ही साथ रैमको सिस्टम्स यहाँ पे भी एक अच्छा एक्शन है, लगभग 9 परसेंट की तेज़ी ये काउंटर दिखा रहा है। पर फिर से एक बार लार्ज कैप स्पेस की बात करेंगे, लुपिन एक काउंटर है जहां पे आज नोमुरा की पॉजिटिव रिपोर्ट आई है, मैनेजमेंट की कमेंट्री को लेकर काफ़ी खुश है नोमुरा। इनके टारगेट्स भी मैं आपको बताती हूँ, पर उससे पहले एक बार कुणाल लुपिन का चार्ट चेक दीजिए, दो परसेंट की तेजी यहाँ पे दिख रही है, क्या कोई फ्रेश लॉन्ग के मौके दिख रहे हैं यहाँ पे?
इनकी बात करें तो 1635 के अराउंड स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है एंड जो व्यू है पॉजिटिव साइड का ही है। डेफिनेटली फ्रेश एंट्री करके चल सकते हैं स्टॉक में। लोअर लेवल पे हम यहाँ पे जो एसएल मेंटेन करके चलेंगे वो 1600 का होगा। अभी स्टॉक 1635 के अराउंड है, 1600 का हम यहाँ पे एसएल मेंटेन करके चलेंगे। टारगेट की बात कर लेते हैं तो 1662 का पहला टारगेट होगा as per the recent top and जैसे ही वो ब्रेक होता है 1705 तक के भी लेवल हमें स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। सो लुपिन खरीदारी करके चलने की सलाह है 1600 के एसएल के साथ।
सोलह सौ के एसएल के साथ लुपिन आप खरीद सकते हैं। यहाँ पे आज जो नोमुरा की रिपोर्ट का मैं जिक्र कर रही थी, खरीदारी की राय इन्होंने बरकरार रखी है। 1950 के आसपास के ये टारगेट्स बता रहे हैं और ये भी इनका मानना है कि मैनेजमेंट जो कदम उठा रहा है वो अर्निंग्स को सपोर्ट करेंगे और इस बार की जो अर्निंग्स हैं वो पॉजिटिव साइड पे सरप्राइज कर सकते हैं। इसीलिए आप देखिए सुबह शुरुआती टिक के साथ ही लुपिन में मजबूती बरकरार है। फिलहाल डेज हाई पे आता हुआ दो परसेंट की तेजी हम इस काउंटर में देख रहे हैं। इसके अलावा एक और काउंटर डिस्कस करना चाहूंगी और संतोष एक बार आप ही बताइए इंडिगो, क्योंकि यहाँ पे देखिए ज़बरदस्त रनअप हुआ था। अब अगर पूरे दुनिया की बात करें तो थर्ड सबसे ज़्यादा वैल्यूड एविएशन और एयरलाइन कंपनी बन चुकी है इंडिगो। और आज कुछ ब्रोकरेज हाउसेज ने एक्चुअली रेटिंग घटाई है, हालांकि लक्ष्य बढ़ाया है, पर इनका मानना है कि एक महीने में जो 25-28 परसेंट का इसमें एक जंप देखने को मिला है, अब थोड़ा सा उनको लग रहा है कि इसमें नए लॉन्ग्स नहीं लेने चाहिए, पर आप फिर भी बने रह सकते हैं। संतोष, आपकी क्या राय रहेगी इंडिगो पे आज जो प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हो रहा है, कहाँ तक जा सकता है ये काउंटर?
यस, इंडिगो का स्ट्रक्चर बहुत ही बुलिश है। मुझे लगता है ये कमजोरी आई है, इसको बाइंग अपॉर्चुनिटी के रूप में लेना चाहिए। मुझे बहुत ज्यादा कोई डिप नजर आता नहीं है, सैंतीस सौ से छत्तीस सौ के बीच में से ही मुझे लगता है बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। तो इस कमजोरी को खरीदारी के रूप में देखिए, मुझे लगता है चार हजार का साइकोलॉजिकल लेवल बहुत ही जल्दी इसमें टेस्ट होते हुए नजर आएगा।
की राय अभी भी इसमें बरकरार है, पर आप देखिए कुछ एक मेटल काउंटर्स जो है ना थोड़े रीबाउंड होते हुए ज़रूर दिखे हैं। हिंदुस्तान कॉपर एक काउंटर है जहां पे आ, सुबह जो है हमने आपको हाईलाइट किया था कि यहाँ पे करीब साढ़े चार परसेंट की तेज़ी है। अब ऑलमोस्ट ये पूरी तेज़ी गवाता हुआ 1.5 परसेंट का ही एक उछाल रह गया है। रत्नेश, मेटल पैक में से कोई काउंटर जो कि अभी भी आपके रेडार पे हो, आ, क्योंकि कई हमने देखा था कि ज़बरदस्त एक्शन था मेटल स्पेस में, आ, फिलहाल आ, कोई ऐसा काउंटर दिख रहा है जहां पे फ्रेश एंट्री के मौके हैं?
पर हमने सुबह डिस्कस भी करा था, इसमें काफी पॉजिटिव नीचे आता है तो मेरे हिसाब से कि यहाँ पे एक थोड़ा सा बाइंग बन सकती है, क्योंकि ये बेन में इस कारण से हो सकता है थोड़ा सा नीचे आ रहा हो, पर मुझे ऐसा लगता है कि नीचे आने पे इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है तो यहाँ पे जो यहाँ पे जो लेवल होगा अच्छी बाइंग का, वो मेरे ख्याल से अगर 350 345 के आसपास तो अच्छी बाइंग है यहाँ पे, उसमें ध्यान रखा जा सकता है। उसके अलावा अगर दूसरे मेटल काउंटर में देखना है तो टाटा स्टील में काफी स्लोली धीरे धीरे हायर फॉर्मेशन बना रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे एक सौ साठ रुपए के आसपास में आता तो टाटा स्टील में भी बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है।
ठीक है, <clears throat> टाटा स्टील में भी खरीदारी की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। हिंद कॉपर, ये शेयर चला बहुत है, महीने भर की अगर आप बात करें तो 40-45 परसेंट ये शेयर चल गया है। कॉपर के दाम जिस तरह से रिकॉर्ड ऊंचाई पर है। और एक और फैक्टर है जो आपको ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए कि आप इसको कह सकते हैं कि ये ईवी का एक प्रॉक्सी प्ले भी मान सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का चलन बढ़ेगा हिंदुस्तान कॉपर के लिए मौके बढ़ेंगे, क्योंकि जो आईसी जो परंपरागत जो इंजन होते हैं इंटरनल कंबस्शन इंजन वाले, उसके मुकाबले ईवी में तकरीबन चार गुना ज़्यादा कॉपर का इस्तेमाल होता है, तो उसके चलते भी आप इसको फोकस में रख सकते हैं। एक महीने में चौवन पचपन परसेंट अमेजिंग रैली हिंद कॉपर की, तीन सौ बासठ रुपए का भाव है। हालाँकि आज ऊपर इस तरह से थोड़ा सा नीचे जरूर आके ये शेयर कारोबार कर रहा है। अरविंद आप चेक कीजिए रत्नेश जी, अरविंद में हम देख रहे हैं कि बढ़िया मूव्स बन रहे हैं, करीब करीब छह परसेंट ऊपर ये शेयर आ गया है। क्या ये तेजी और बढ़ेगी क्या? कैसा लग रहा है आपको शेयर है अरविंद का?
हाँ, अरविंद लिमिटेड में अच्छा ब्रेकआउट आज के सत्र में हमको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे तीन सौ बीस रुपए का एक आ, मुझे ऐसा लगता है तीन सौ बीस, तीन सौ बाईस रुपए फ्रेश ब्रेकआउट इसने दे दिया है, तो यहाँ पे नई तेजी के लिए तैयार हो गया ये। ये जा सकता है तीन सौ सत्तर से तीन सौ, तीन सौ सत्तर से चार सौ रुपए तक के लिए। स्टॉप लॉस लगाना चाहिए तीन सौ दो रुपए का, इसमें तेजी बिल्कुल करी जा सकती है।
ठीक है, तेजी की जा सकती है अरविंद लिमिटेड के शेयर में, लेकिन आपके स्क्रीन पर नई लिस्टिंग भारती हेक्साकॉम लिस्ट हो गया ये शेयर और 32 परसेंट ऊपर जैसे कि इसके इंडिकेटिव प्राइस थे जो सेटल हुए थे वो संकेत दे रहे थे कि बेहतरीन लिस्टिंग होगी। ग्रे मार्केट में प्रीमियम था करीब करीब 10 से 15 परसेंट के आसपास का, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा बेहतरीन लिस्टिंग हो रही है भारती हेक्साकॉम की, जो कि भारती एयरटेल की सब्सिडरी कंपनी है। और मेजरली जो इनका काम है वो है राजस्थान में और उत्तर पूर्व के जो राज्य हैं, नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं वहाँ पर। तो बेहतरीन लिस्टिंग, लिस्टिंग के बाद भी शेयर चल रहा है, थकान के संकेत नहीं है। 34-35 परसेंट ऊपर ये आकर कारोबार कर रहा है। 30 गुना भरा था ये आईपीओ भारती हेक्साकॉम का, तो हम कहेंगे कि एक बढ़िया लिस्टिंग। और अगर आप लिस्टिंग से पहले व्यू बना पाना चाहते हैं तो ET Now Swadesh पर हमारा खास सेगमेंट आ, बिल्कुल मत देखना भूलिए आईपीओ कॉर्नर, जहां पर हम हर आईपीओ की कम बेश एक आध दुक्का अगर छूट जाए तो छूट जाए, अदरवाइज हर आईपीओ के बहुत ही बारीकी से, गहराई से हम उसका विश्लेषण करते हैं एक्सपर्ट्स के माध्यम से। ज़्यादातर मौके पर आस्था जैन हमारे आस्था जैन हमारे साथ जुड़ती हैं और उनसे हम पूछते हैं आपके मन में जो भी प्रश्न उठ रहे होते हैं आईपीओ को लेकर, उसके बारे में हम उनसे जानकारी लेते हैं। और अगर अगर आपने टीवी पर मिस कर दिया तो आप जाकर सोशल मीडिया के हमारे पेजेस पर, यूट्यूब पर जाकर आप बाद में भी देख सकते हैं कि आईपीओ आईपीओ को लेकर क्या व्यू मिला। भारतीय हेक्साकॉम को लेकर हमने खरीदारी की सलाह दी थी, पैसे लगाने की सलाह दी थी और लंबी अवधि के लिए इसको होल्ड करने की सलाह थी और बिल्कुल अब जैसी कि अपेक्षाएं थी भारतीय हेक्साकॉम से, उसके अनुरूप ही प्रदर्शन दिख रहा है। अभी जो शुरुआती जो लिस्टिंग के जो भाव आ रहे हैं उसके हिसाब से <clears throat> एक सौ बयानवे रुपये पर, एक सौ बयानवे रुपये ऊपर सात सौ बासठ रुपये अस्सी पैसे का भाव है। इशू प्राइस है पाँच सौ सत्तर रुपये का। तो बेहतरीन लिस्टिंग, अगर आपको लिस्टिंग पर ही अगर कोई आईपीओ तीस परसेंट का या उससे ऊपर का अगर दर्शन करा दे तो बेहतरीन लिस्टिंग इसको कहनी चाहिए। कहाँ एफडी में सात परसेंट आठ परसेंट का, अगर आप इक्विटी की बात करें तो सालाना फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न मिल जाता तो अच्छा माना जाता है। उसके मुकाबले भी अगर डबल से ज़्यादा अगर हो रहा है तो एक शानदार लिस्टिंग हम कहेंगे भारती हेक्साकॉम की। सब्सक्रिप्शन भी बहुत अच्छा आया था इस आईपीओ में, हालांकि पूरा का पूरा ये ऑफर फॉर सेल था बावजूद इसके।